प्रेज लॉर्ड आइए अपनी सभा को हम शुरू करेंगे और अपने सरों को हम प्रार्थना में झुकाएँगे। जीवन के बानी, ज़िंदा उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह, बहुत ही धन्यवाद देते हैं खुदावंद इस प्यारे अवसर के लिए जो आपने हमें दिया प्रभु कि हम आपकी हुजूरी में आ सकें। आज शाम को प्रभु इस youth meeting में प्रभु, मैं आपका बहुत धन्यवाद करता हूँ प्रभु कि आप अपने वचन अनुसार हमारे साथ ही हमारे बीच में है प्रभु, हमसे बातचीत करने के लिए और हमसे हम कलाम होने के लिए प्रभु, उन भेदों को खुदावंद जो आपने आज के लिए रखे हैं मुकर्रर प्रभु, हम पर खोलने के लिए प्रभु मैं आपका धन्यवाद करता हूँ प्रभु। आपके मुँह से बोला गया शब्द ही मूल बीज है खुदावंद। मैं आपका बहुत धन्यवाद करता हूँ प्रभु। और ये दुल्हन प्रभु, और आज जो हमारे भाई बहन है खुदावंद जो यहाँ पाए जाते हैं प्रभु, वो उस वचन के मार्फत ही निकल के आए हैं खुदावंद। और मैं आपका धन्यवाद करता हूँ प्रभु यीशु मसीह इस जागृति के लिए जो आपने अपने वचन के द्वारा हमें दी है प्रभु। हम बहुत शुक्रगुजार हैं खुदावंद, हमसे बातचीत करने के लिए, इन भेदों को हमारे पर खोलने के लिए प्रभु मैं आपका बहुत धन्यवाद करता हूं प्रभु यीशु मसीह। प्रभु मैं आपसे प्रार्थना करता हूं आज शाम को हमारे बीच में आए जितने भाई बहन यहां पर आए सबको बड़ी बरकत दें प्रभु। खुदावंद अगर कोई बीमार है संपूर्ण चंगाई दें। खास तौर से प्रार्थना करता हूं भाई राकेश मसीह के लिए खुदावंद जो दादरी से आते हैं, जिनको खांसी और बुखार है बहुत दिन से प्रभु आप संपूर्ण चंगाई दें। आपके नाम की तारीफ हो। सिस्टर सीरत को आप संपूर्ण चंगाई दें और फोने का फजल दें, कल उन्हें छुट्टी मिल सके प्रभु। प्रभु जल्द से जल्द अपने भवन में भी रेस्टोर करें। अजीज पास्टर भाई को बड़ी बरकत दें खुदावंद। जिस शरीर से आप हमसे बातचीत करते हैं प्रभु, आप आए खुदावंद फिर से हमसे बातचीत करें, अपने भेदों को हम पर खोलें खुदावंद। ओ खुदावंद आपके नाम की तारीफ हो इस सातवें दूत के लिए खुदावंद, जिस नबी को आपने हमारे बीच में भेजा खुदावंद, उस मूल वचन को लेकर के प्रभु मैं आपका धन्यवाद करता हूं खुदावंद इस बारिश के लिए जो अंतिम बारिश जो आपने भेजी हमारे लिए खुदावंद, मैं आपका धन्यवाद करता हूं प्रभु। आपके नाम की तारीफ हो, स्तुति हो, महिमा हो खुदावंद। प्रभु आपका धन्यवाद करता हूं उस लहू के लिए जो आज भी हमारे लिए मयस्सर है प्रभु, ताकि हम अपने गलती अपराधों को उसमें डाल सकें प्रभु, ताकि हम शुद्ध हो सकें प्रभु। आपके नाम की तारीफ हो। आपने भाई टाइटस को संपूर्ण चंगाई दी खुदावंद। जितने भाई बहन आए प्रभु, अगर कोई रास्ते में भी है प्रभु, कहीं किसी ट्रैफिक जैम में फंसा है, फजल दे कि वो यहां पे पहुंच सके। आपका नाम मुबारक हो, स्तुति बड़ाई सदा सर्वदा होती रहे। तमाम इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को आपके हाथ में सौंपता हूं, उन भाइयों को खुदावंद जो कि उन पर बैठे हैं प्रभु और काम कर रहे हैं प्रभु, बड़ी बरकत दें और खुदावंद सुबुद्धि प्रदान करें प्रभु, ताकि आपकी आत्मा के चलाए चल सकें प्रभु। ओ खुदावंद, और जो सुनने वाले हैं प्रभु उन तक ये संदेश बड़े आराम से पहुंच सके प्रभु। ये आपसे प्रार्थना है प्रभु, आपके नाम की तारीफ हो, महिमा धन्यवाद आपको देते हुए इस मीटिंग की सारा कंट्रोल आपके हाथ में देते हुए इस प्रार्थना विनती को प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगता हूं, Amen. Hallelujah. Praise the Lord. आइए इबादत के शुरू में इस गीत को गाएँगे हम गीत का number 137 There's power in the blood of the Lamb. Amen. Would you be free from your burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you, O evil, a victory win? There's wonderful power in the blood. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's tide. There's wonderful power in the blood. Amen. Hallelujah.
There is
Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Would you be whiter, much whiter than snow? There's power in the blood, power in the blood. Sin stains are lost in its life-giving flow. That's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you do service for Jesus your King? There's power in the blood, power in the blood. Would you live daily his praises to sing? There's wonderful power in the blood. Oh, there is power, power, wonder Working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Once again. Oh, there is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Once again. Oh, there is power, power. Amen. Hallelujah.
In the
Blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. In the precious blood of the Lamb. Oh, in the precious blood of the Lamb. Hallelujah, hallelujah. Amen. Sin stains are lost in that life giving flow. There's power in the blood of the Lamb. Amen. Hallelujah. My Branham कहता है, I love these blood songs. Amen. How many of you love those blood songs? Amen. Hallelujah. कैसे हम पढ़ रहे थे उस संदेश में दाई हाउस आपको याद होगा और नबी बता रहे हैं उस संदेश में कि उन पौलुस और सिलास पिटने के बाद जब वो काठ में बंधे हुए हैं और तब वो गीत को गा रहे हैं There's power in the blood of the Lamb. Amen. और मैं आपको बताना चाहता हूं वो खून में आज भी सामर्थ पाई जाती है बंधनों को तोड़ने के लिए आजाद करने के लिए आपको एक जुबली आपको देने के लिए वो लहू बहाया गया है ताकि कुछ लोग छुटकारा प्राप्त कर सकें। आमेन। प्रभु के नाम की तारीफ हो। क्या आप लोग आनंदित हैं? प्रभु का नाम मुबारक हो। और जैसे भाई बता रहे थे संडे को, मैं कुछ भाइयों के साथ, मुझे नहीं मालूम था कि भाई के विचारों में क्या चल रहा है, खुदावंद क्या डाल रहे हैं। मुझे याद है फ्राइडे को हम लोग कुछ भाई लोग आए थे यहाँ पे चर्च में चीजों को ठीक करने के लिए, और मैं जब यहाँ से बाहर निकला तो सडनली मैंने कहा दिन भर तुमने नबी के संदेश को सुना है तो क्यों ना गीतों को भी नबी के सुने। सो मैंने अपने फोन में नबी के गाने लगाए और नबी के गाने सुनते हुए जा रहा था, सडनली इंस्पायर्ड हुआ। मैंने भाई रिचर्ड को मैंने भेजा, मैंने कहा भाई इन गानों को चर्च में लगा, जब भाई लोग काम कर रहे हैं भाई ब्रैनम की आवाज में गीतों को सुने। और मैं देख पा रहा था कि जिस तरफ पवित्र आत्मा मुझसे इन बातों को कर रहे थे, सेम बात खुदावंद हमारे शेफर्ड से कर रहे थे। मैं आपको बताना चाहता हूं उस आवाज में कुछ है, जब आपके कानों में वो आवाज पड़ती है, मैं नहीं जानता कि कितनों के साथ होता है, मेरे साथ होता है, कुछ अंदर होने लगता है। आमेन। और नबी का एक प्यारा गीत मैं नबी की आवाज में सुन रहा था और मैं चाहता हूं उस गीत को आप लोग को भी आता होगा। He careth for you through sunshine or shadow, he careth for you.
He careth for you. He careth for you through sunshine or shadow. He careth for you. Can we individualize it? He careth for me. He careth for me. Through sunshine or shadows, He careth for me. Let's all sing it together. Oh, He careth for you. He careth for you through sunshine or shadows. He careth for you. Can we sing it again? He careth for you. Yes, my brother. He careth for you. Yes, my sister. Through sunshine or shadow, He careth for you. Let's sing He careth for me. He careth for me. He careth for me. That's right, Lord. Oh, through sunshine or shadows, He careth for me. Let's sing it last time. He careth for me. Hallelujah. He careth for me. Through sunshine or shadows, He careth for me. Hallelujah, hallelujah. Lord, I know you care for me, Lord, for my brother and sister, Lord. That's why you sent this prophet, oh God, to reveal those mysteries, Lord Jesus. Thank you, Lord, for your caring, Lord, for your so much love. How we love you, Lord, adore you, Lord, tonight. We want to give everything we have to you, Lord Jesus. We surrender ourselves, Lord. Oh God, you to you belong all glory, honor, and praises, Lord. He careth for us. You care for us, Lord Jesus. You care for me, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. How we love you, Lord Jesus. How we worship your holy name, Lord. You deserve all glory, honor, and power, Lord Jesus. There is none like you, Lord. There is no one like you, Lord Jesus, who can satisfy us, Lord. Thank you for your love, Lord Jesus, that constrained you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We praise your name, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Let's sing that chorus, Only Believe, just before we enter the word. Amen. Hallelujah. Let's get our hearts ready. अपने हृदय को तैयार करेंगे जब इस गीत को गाएँगे हम। Only believe all things are possible. Only believe. Only believe. And all things are possible. Only believe. My Lord, I believe. My Lord, I believe that all things are possible. My Lord, I believe. And we all believe. My Jesus is here. Aziz, Pastor Bhai Ashish. My Jesus is here. And all Things are possible. My Jesus is here. My Jesus is here. My Jesus is here. And all things are possible. My Jesus is here.
Amen.
Amen.
Thank you, Abba, Heavenly Father.
हे अब्बा स्वर्गीय पिता, आपका धन्यवाद करते हैं।
We come under your blood, Lord Jesus,
प्रभु यीशु मसीह आपके लहू के तले हम आते हैं
desiring another time of fellowship with you tonight.
और इच्छा करते हुए एक और समय संगति का आपके साथ प्रभु,
Humbly, reverently we come,
बड़े भय योग्य प्रभु और बड़े ही कृत्रिम रूप से हम आपके पास आते हैं,
desiring a time of fellowship with you.
इच्छा करते हुए आपके साथ एक संगति का अवसर प्रभु।
If there's anybody sick, Lord, you heal them.
अगर कोई बीमार है प्रभु तो उसको चंगाई दें,
Somebody in need, Lord, give the needs of the needy.
और, और कोई जरूरतमंद हो तो उसके जरूरत को आप पूरा करें प्रभु।
I say yea and amen to the prayers which have been made.
और प्रभु मैं हाँ और आमीन कहता हूं जो प्रार्थनाएं की गई हैं प्रभु।
And now I pray, Lord, that you break the bread of life for us
और मैं प्रार्थना करता हूं आप जीवन की रोटी को हमारे लिए तोड़ें
and give us grace to feed from thy word.
और अनुग्रह प्रदान करें ताकि आपके वचन से हम खा सकें।
In the name of Jesus Christ and under your blood we come.
प्रभु यीशु मसीह के नाम से और आपके लहू के माध्यम से हम आते हैं।
Let every evil and demonic spirit be bound in hell for the day of its destruction.
हर एक दुष्ट आत्मा पिशाचिक शक्ति को आप प्रभु बर्बादी के दिन के लिए नरक में बांध दें
Let thy sweet Holy Spirit reign here.
और काश आपका मधुर पवित्र आत्मा यहां राज करे।
In the name of Jesus Christ, we ask this prayer.
प्रभु यीशु मसीह के नाम से इस प्रार्थना विनती को मांगते हैं, आमीन।
Amen. God bless you all.
खुदा आप सबको बड़ी बरकत दें।
Let's turn the Bibles to the book of Romans, chapter 9.
आइए अपनी बाइबलों में हम निकालें रोमियो की पत्री, उसका नवां अध्याय।
And we're going to read from verse 8 onwards to verse 13.
हम आठवीं आयत से तेरहवीं आयत तक पढ़ेंगे।
Rather, let's start reading from verse 6.
आइए हमको छठी आयत से पढ़ना शुरू करें।
Not as though the word of God had taken none effect, for they are not all Israel which are of Israel. Neither because they are the seed of Abraham are they all children, but in Isaac shall thy seed be called.
Yes. Amen.
That is, they which are the children of the flesh, these are not the children of God, but the children of the promise are counted for the seed.
Amen.
For this is the word of promise, at this time will I come, and Sarah shall have a son.
Amen.
And not only this, but when Rebekah also had conceived by one, even by our father Isaac, for the children being not yet born, neither having done any good or evil, that the purpose of God according to election might stand, not of works, but of him that calleth.
Amen.
It was said unto her, The elder shall serve the younger. As it is written, Jacob have I loved, but Esau have I hated.
Amen. मैं छठी आयत से पढ़ रहा हूं, नवा अध्याय रोमियो का। परंतु ये नहीं कि खुदा का वचन बेअसर हो गया, इसलिए कि जो इज़राइल के वंश हैं वे सब इज़राइली नहीं, और ना अब्राहम के वंश होने के कारण सब उसकी संतान ठहरे, परंतु लिखा है इसहाक ही से तेरा वंश कहलाएगा। अर्थात शरीर की संतान खुदा के संतान नहीं, परंतु प्रतिज्ञा की संतान वंश गिने जाते हैं। क्योंकि प्रतिज्ञा का वचन यह है, मैं इस समय के अनुसार आऊंगा और सारा के पुत्र होगा। और केवल यही नहीं, परंतु जब रिबका भी एक से अर्थात हमारे पिता इसहाक से गर्भवती थी, और अभी तक ना तो बालक जन्मे थे और ना उन्होंने कुछ भला या बुरा किया था, इसलिए कि खुदा की मनसा जो उसके चुन लेने के अनुसार है, कर्मों के कारण नहीं परंतु बुलाने के कारण है, बनी रहे। उसने कहा, जेठा छुटके का दास होगा, जैसा लिखा है, मैंने याकूब से प्रेम किया परंतु एसाव को अप्रिय जाना।
Let's pray.
आइए प्रार्थना करेंगे।
We thank you, Abba Heavenly Father, for your mysterious word.
प्रभु खुदावंद, मैं आपका धन्यवाद करता हूं आपके भेदपूर्ण वचन के लिए,
And under your blood we come to hear the mysteries of this redemption.
और आपके लहू के नीचे हम इन छुटकारे के भेदों को सुनने आते हैं प्रभु।
And tonight, Lord,
और आज रात्रि प्रभु,
as I feel inspired to say these things,
जैसे मैं प्रेरणा महसूस करता हूं इन बातों को कहने के लिए,
when I heard my prophet saying
जब मैंने अपने नबी नबी को यह कहते सुना
that when I was in my study, the Holy Spirit said, just say it
कि जब मैं अपने अध्ययन कक्ष में था तो पवित्र आत्मा ने मुझसे कहा, ऐसे कह दे
because it's going to happen.
क्योंकि यह होने वाला है।
And so we know these things are supposed to happen.
सो हम जानते हैं ये चीजें होना आयद हैं खुदावंद।
Now prepare us for this hour,
ओ प्रभु, इस घड़ी के लिए हमें तैयार करें,
for you are getting your bride ready.
क्योंकि आप अपनी दुल्हन को तैयार कर रहे हैं
All walks of life,
हर जीवन के चर्या से।
not good people, but that's why you died
भले लोग नहीं प्रभु, लेकिन इसीलिए तो आप मरे खुदावंद,
to pay for our wickedness,
ताकि हमारे दुष्टता के लिए आप अपने प्राणों की आहुति दें, हमारे गुनाहों के लिए।
for our sins. Thank you, Lord. Under your blood we come.
प्रभु आपका धन्यवाद, आपके लहू की मातहती में आते हैं
And now give us to feed from thy word.
और अपने वचन से हमें खाने को दे।
In the name of Jesus Christ, O Lord, we ask this prayer.
प्रभु यीशु मसीह के नाम से इस प्रार्थना विनती को मांगते हैं, आमीन।
Amen. Amen. God bless you.
खुदा ने आपको बड़ी बरकत दे।
You all can be seated.
आप लोग सब बैठ सकते हैं।
Amen.
आमीन।
Now, may God give me grace
काश खुदा मुझे अनुग्रह प्रदान करे
to share certain things with you.
कि मैं कुछ खास बातों को आपके साथ शेयर कर सकूं।
I like to straight away move on in the word with you.
मैं सीधे सीधे वचन में आपके साथ आगे बढ़ना चाहूंगा
And may God talk with your hearts.
और काश खुदा ना आपके हृदयों से बातचीत करें।
I'm drawing my inspiration from a message
मैं अपनी प्रेरणा एक संदेश से ले रहा हूं
which Brother Branham preached,
जो भाई ब्रैनम ने प्रचार किया,
and you can also read it.
और आप लोग भी उसको पढ़ सकते हैं।
I know you must have read it,
मैं जानता हूं, सोचता हूं कि आप लोगों ने इसको पढ़ा होगा, लेकिन आप इसको दोबारा पढ़ सकते हैं।
but you can read it again. Hearing, recognizing, acting on the word.
सुनना, पहचानना और वचन के अनुसार काम करना।
God bless you.
खुदा ने आपको बड़ी बरकत दें।
And there's a main subject which he's trying to highlight in this message.
और एक मुख्य चीज है जो नबी इस संदेश में उजागर करके दिखाना चाहते हैं,
And I sort of feel that this is what's happening right now.
और मैं कुछ ऐसा महसूस करता हूं कि यह चीज ठीक इस समय हो रही है।
It's not my feeling, actually, it's happening.
ये मेरी अनुभूति नहीं है, अनुभूति नहीं है, लेकिन ये हो रहा है।
And may God give us grace. Let's approach the scriptures first.
और काश खुदा मुझे अनुग्रह प्रदान करें। पहले हम वचन में देखते हैं,
We are going to talk about these two sons of Isaac.
हम बातचीत करेंगे इसहाक के इन दो बेटों की।
One is Esau and other is Jacob.
एक एसाव है और एक याकूब है।
The one who is wicked actually looks good.
जो दुष्ट है वास्तविकता में वो बहुत अच्छा दिखता है,
And the one who's good actually looks wicked.
और जो भला है वो वास्तविकता में दिखने में वो दुष्ट दिखता है।
But as time moves on,
लेकिन जैसे समय बीतता जाता है
it is getting proved
यह साबित हो रहा है
who is God's and who is not God's.
कौन खुदा की ओर से और कौन खुदा की ओर से नहीं है।
And we know the background.
और हम भूमिका को अच्छी तरह से जानते हैं।
This is not the story of a God seed marrying a serpent seed.
ये कहानी ऐसी नहीं कि खुदाई वंश जो है एक सर्पवंश से शादी कर रहा है।
Both Rebekah and Isaac were God's seed.
दोनों रिबका और इजाक खुदा के वंश हैं,
They were the chosen of God.
वो खुदा के चुने हुए हैं,
And they were saved, I believe. I mean, because they're in the Bible.
क्योंकि बाइबल में है, मैं विश्वास करता हूं वो बचे हुए हैं।
But even then,
लेकिन फिर भी आप पाएंगे
there are two in their family.
उनके परिवार में दो हैं,
One is Esau and one is Jacob.
एक एसाऊ है और एक याकूब है।
I'm going to read out certain things to you from the message.
संदेश से मैं कुछ खास बातों को आपके सामने पढ़ूंगा
I'll bypass certain things which I, because I can make it in statements.
और मैं कुछ चीजों को लांग के जाऊंगा कि उनको वाक्य में मैं बोल दूंगा।
You know the background of their birth,
आप उनकी पैदाइश के भूमिका को जानते हैं
that just before they were born,
कि ठीक इससे पहले कि वे पैदा हों वे जुड़वे थे
they were twins and they were fighting in the womb.
और कोख में वो लड़ रहे थे,
And because there was a fight in the womb,
और क्योंकि कोख में एक लड़ाई थी
there was a lot of pains Rebecca was feeling.
तो बहुत सारे दर्दों को रिबका महसूस कर रही थी।
And then she inquired from the Lord,
और तब उसने जाकर के प्रभु से पूछताछ की
and the Lord said, Two nations are in you.
और तब प्रभु ने रिबका से कहा कि तेरी कोख में दो राष्ट्र हैं,
There are two kinds of people in your womb.
तेरे कोख में दो किस्म की जातियां हैं।
Now she represents a church,
अब वो स्त्री जो रिबका है वो कलीसिया को दर्शाती है
and Isaac is a foreshadow of Christ
और इसाक पूर्व छाया है मसीह की,
who went to the mountain to die,
जो कि पहाड़ पे गया था मरने के लिए, लेकिन जिसको वायदा मिला
but who got a promise, who came out as one, resurrected from the dead.
और जो कि वापस लौट के आए एक जैसे कि मृतकों में से जी उठा के माने,
And Christ really rose up from the dead.
और मसीह वास्तविकता में मृतकों में से जी उठे।
And so it's the story of Christ and his church.
और वैसी कहानी है मसीह और उसकी कलीसिया की,
But right in the womb of the church,
लेकिन ठीक कलीसिया की कोख में
there are two kinds of people.
दो किस्म के जातियां हैं
And we need to listen to that carefully.
और हमें यह सुनना बहुत जरूरी है।
Everything is not good in the name of the church.
Church के नाम में सब कुछ भला नहीं है।
And we need to understand the very mystery of the first seal said that Antichrist worked in the name of the church.
और पहली मोहर में इसका भेद मिलता है कि मसीह विरोधी ने कलीसिया के नाम पे काम किया।
So we, just, we are not just talking about a church.
तो हम केवल एक चर्च की बातचीत नहीं कर रहे,
Just say hello, praise the Lord, have fellowship.
कहना हेलो प्रेज the Lord, संगति कर रखना,
But it's something little more than that,
लेकिन इससे कुछ और बात आगे है
which you and I need to understand and should have a discernment for.
जिसको कि मेरे को और आपको समझना जरूरी है, जिसके लिए हमारे अंदर और आपके अंदर परख होना चाहिए।
In 2004, Or maybe one year before that,
2004 या मैं कहूँगा उससे एक साल पहले
there was a message preached,
एक संदेश प्रचारा गया
and people said an amen to a wrong message.
और लोग बागों ने एक गलत संदेश पे आमीन बोल दिया।
You see, that's where discernment is needed.
आप देखिए, ये जगह है जहाँ पर परख की आवश्यकता होती है
When to say amen and when not to say amen.
कि आमीन कब कहना है और आमीन कब नहीं कहना।
Is this thing in the word?
क्या यह चीज़ वचन में है?
You know what happened there?
आप जानते हैं वहाँ पर क्या हुआ?
And those two spirits worked.
और वो दो आत्माएँ काम किया।
And finally, it brought a separation. And I would say it didn't separate, uh, it was not actually separation. It was two kinds of people that had to separate someday.
और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि किसी ना किसी दिन दो किस्म के लोगों को अलग होना ही था।
And it worked out on that particular time.
और उस खास समय यह बात हो गई।
By the grace of God, all these years things are going fine.
खुदा के अनुग्रह से इन तमाम सालों में चीज़ें ठीक चल रही हैं
And we are we have learned from those lessons.
और हमने उनसे शिक्षाओं को ग्रहण किया है।
But let me tell you one thing.
लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा।
You can't make Esau Jacob, and you can't make Jacob Esau.
God bless you. आप ईसाऊ को याकूब नहीं बना सकते, आप याकूब को इस, को ईसाऊ नहीं बना सकते।
You can't pray, God make Jacob out of Esau.
आप ये प्रार्थना नहीं कर सकते, प्रभु ईसाऊ में से याकूब बना दे।
You can't.
आप नहीं कर सकते।
He sought for repentance, but he didn't find it.
उसने पश्चाताप का अवसर खोजा, लेकिन उसको मिला नहीं।
You see, these are very important things to understand.
आप देखें, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है समझने योग्य।
And I'm observing things which are happening even in the world of this end time message.
और यहाँ तक कि मैं ध्यान से देख रहा हूँ कि इस अंत समय के संदेश वाले जो संसार है, उसमें क्या क्या चल रहा है।
And of course, the rest of the world.
और पूरे संसार में भी।
And we are seeing there are two kinds of spirits that are working in the wombs. I'm not, I not say they are not in the wombs now, in the name of the church.
और दो किस्म की आत्मा मैं कहूँगा कि जो कि चर्च में काम कर रही हैं।
And we need to understand this.
और हमें यह समझना ज़रूरी है।
When I'm talking about church, I'm not just referring to Delhi church.
और जब मैं चर्च की बात कर रहा हूँ तो मैं केवल दिल्ली कलीसिया को रेफर नहीं कर रहा,
I'm talking about the church as a whole.
लेकिन मैं आलमगीर कलीसिया की बात कर रहा हूँ।
As a whole, you find there are two kinds of spirits.
पूर्ण आप पाएँगे इस पूरे संसार में पाए जाने वाली जो कलीसिया है, उसमें दो किस्म की आत्माएँ हैं।
And one of the central themes of this message is, Brother Branham said, I'm going to bring out those two spirits in the form of these two sons.
और नबी ने कहा कि, और इस संदेश का जो मुख्य आधार है, मैं कहूँगा मेन थीम जो है, जो नबी कह रहे हैं कि मैं इन दो आत्माओं को इन दो बेटों के रूप में प्रस्तुत करूँगा।
And may God give grace.
और काश खुदावंद अनुग्रह दे।
देखिए, सबसे मजेदार बात यह है, सब प्रचार होने के बाद भी जिसने गिरना है वो तो फिर भी गिरेगा।
सच बात है ब्रदर,
लेकिन एक प्रचारक होने के नाते यह कहा जाए आपने समझाया नहीं तो यह नहीं होगा। खैर समझाया जरूर जाएगा।
Amen.
आगामी दिनों में क्या होगा वो खैर अब वक्त बताएगा, लेकिन आपके सामने मैं वचन के तथ्य को और सत्य को रख रहा हूं। काश खुदावंद आपको समझने की आंखें, देखने की आंखें, मैं कहूं समझने का मन बख्शें कि हम चीजों को देखें, आत्माओं को परखें और देखें कि आत्मा लेके कहां जा रहा है।
Amen. Amen.
समझ में आ रही है?
Amen.
Then we would be really the believers.
तब हम वास्तविकता में विश्वासी होंगे।
Yeah.
बिल्कुल सही बात है।
I may even go to quote certain instances today.
और मैं आज कुछ खास घटनाओं को भी बोलूंगा शायद,
Maybe, and maybe I just overlook it
और शायद मैं उसको नजरअंदाज भी कर जाऊं और मैं उसके बारे में बात ना करूं,
and I don't talk about it. But I need to show you certain things.
लेकिन जरूरी है कि मैं आपको कुछ खास चीजें दिखाऊं।
These two sons, they were fighting in the wombs of their mother,
ये दो बेटे वो अपनी मां की कोख में लड़ रहे थे,
which is a type of the church.
जो कि कलीसिया की तस्वीर है।
You see, what's the fight for?
आप देखिए लड़ाई किस बात पे है।
Let me tell you, the one who gets born first,
वो जो पहले पैदा होता है
he gets the birthright.
उसको जन्म सिद्ध अधिकार मिलता है।
The fight in the womb was who will be born first.
जो लड़ाई थी कोख के अंदर वो ये थी कि कौन पहले पैदा होगा,
And Esau won.
और एसाव जीत गया,
He got the birthright.
उसे पहलौठे का हक मिल गया।
You mean after having the birthright, can a man lose a birthright?
आपका कहने का मतलब एक इंसान जिसके पास पहलौठे का हक हो वो उसको खो भी सकता है।
What is a birthright, brother?
पहलौठे का हक क्या है मेरे भाई?
What did Branham, Branham say about the birthright?
भाई ब्रैनम ने पहलौठे के हक के बारे में क्या कहा?
In plain, simple English, the baptism of the Holy Ghost.
अगर साधारण अंग्रेजी भाषा में कहें तो पवित्र आत्मा का बपतिस्मा।
Can a man, after receiving the Holy Ghost, lose it?
क्या एक इंसान पवित्र आत्मा का बपतिस्मा पाने के बाद क्या उसे खो सकता है?
Listen carefully.
ध्यान से सुनिए,
This is something which is needed to be understood.
यह कुछ ऐसी बात है जिसको कि समझना जाना बहुत जरूरी है।
When a man is genuinely born
जब एक इंसान वास्तविकता में पैदा होता है
and that seed is quickened,
और वो बीज जब जग जाता है,
it may have its ups and downs,
हो सकता है उसमें बहुत सारे उतार और चढ़ाव हो उसके साथ,
but he cannot go back,
लेकिन वो वापस लौट नहीं सकता और खुदावंद उसको घर ले जाते हैं।
and God takes him home.
But the one who has it on an outwardly way,
लेकिन वो शख्स जिसको के पास एक भारी रूप में यह चीज़ हो,
he can always lose it.
वो हमेशा इसको खो सकता है।
You know, there are two kinds of holy uh, baptisms of Holy Ghost.
आप जानते हैं दो किस्म के पवित्र आत्मा के बपतिस्मे होते हैं।
And as the prophet was preaching way on into 965, he was explaining that.
और जब नबी इसको लेकर प्रचार करते जाते थे, उन्नीस सौ पैंसठ तक वो इसको समझा रहे थे।
One which a man receives in his spirit,
एक शख्स जो कि इसको अपनी आत्मा में प्राप्त करता है पवित्र आत्मा के बपतिस्मे को,
and one which he receives in his soul.
और एक ऐसा शख्स जो कि पवित्र आत्मा के बपतिस्मे को अपने प्राण में प्राप्त करता है।
Is that right?
क्या बात सही है?
When the real gene of God gets quickened,
जब वास्तविक खुदा का जीवांश जग जाता है,
no, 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 that cannot be lost.
नहीं नहीं नहीं, ये खोया नहीं जा सकता।
That's always eternal.
ये हमेशा से अनंत है।
That's the doctrine of eternal security.
और यह है शिक्षा उस अनंत सुरक्षा की,
Because that's a predestinated seed.
क्योंकि वो पहले से ठहराया गया बीज है।
But the one who has received the baptism of Holy Ghost in the spirit realm
लेकिन वो शख्स जिसने कि पवित्र आत्मा के बपतिस्मे को आत्मा वाले अय्याम में प्राप्त किया है, वो उसको खो सकता है।
can lose it. That's right.
ये बात सही है।
And that is what we are going to talk about.
और यही वो चीज़ है जिसके विषय में आज बात करेंगे।
May God give us grace a little more, and I'm going to read from the message.
काश खुदा थोड़ा और हमें अनुग्रह प्रदान करें और हम संदेश से इसको देखेंगे,
Let us see, because I've talked with some people.
क्योंकि मैंने कुछ लोगों से बातचीत करी है
And when I've talked with them,
और जब मैंने उनसे बातचीत करी,
we need to understand a problem.
हमें ज़रूरी कि हम एक समस्या को समझें।
One person is just a church member,
एक शख्स केवल कलीसियाई सदस्य है और इतना ही है बस,
and that's it. He just comes to the church and goes.
वो चर्च में आता है और चला जाता है।
Another one is not just a church member.
और दूसरा शख्स जो है वो केवल कलीसियाई सदस्य नहीं है,
He is more than that.
वो इससे कुछ और बढ़कर के है।
Let's read the language of the prophet.
आइए नबी की भाषा शैली को पढ़ते हैं
And let the prophet himself explain these two kinds.
और आइए नबी ही इनको समझाइए दो किस्म कैसी हैं और क्या हैं, क्योंकि समय तेज गति से बीत रहा है
Because time is going fast. And the prophet starts talking about these two great spiritual forces.
और नबी इन दो आत्मिक बलों के बारे में बातचीत कर रहे हैं।
Way back in 960,
और उन्नीस सौ साठ में
when he's preaching down on 21st February,
जब वो 21 फरवरी को प्रचार कर रहे हैं,
he was feeling in his heart
वो अपने हृदय में महसूस कर रहे थे
that these two spiritual forces are now coming to their heads.
कि ये दो जो, ये जो दो ताकतें हैं अपने मुठ तक पहुँच रही हैं,
They're coming to their headships.
वो अपने हेडशिप पे पहुँच रहे हैं।
That's right.
ये बात सही है।
They're both religious forces.
ये दोनों धार्मिक बल हैं
And both of these great forces was represented in these two sons of Isaac.
और ये दोनों जो बड़ी ताकतें हैं ये इसहाक के दो बेटों में दर्शाई जाती हैं।
How that God in his infinite wisdom has foreshadowed all things to us.
कैसे खुदावंद ने अपने असीमित विचारों में हमारे सामने इन चीजों को खोला है।
Now we see, I'm jumping. Now we see in these two sons
अब हम देखते हैं इन दो बेटों में
That when they were, before they were even born,
कि यहाँ तक इससे पहले कि वो पैदा भी हो,
they were at war with one another.
एक दूसरे के साथ वो एक लड़ाई में थे।
If you can just leave that and just hear and translate, it'll be wonderful. You can just hear it. Even though their virgin mother,
यहाँ तक कि उनकी माँ कुमारी थी, क्योंकि वो कुमारी थी।
for she was a virgin, the beautiful Rebecca, that married the righteous seed of God's promise, Isaac,
खूबसूरत रिबका, जिसने खुदा के धार्मिक वंश बीज इजाक से उसने शादी की।
that they were two consecrated spirit-filled believers,
ये दो समर्पित एक विश्वासी थे खुदावंद की नज़रों में
on God foreordained to the very marriage
और पहले से ठहराए गए थे उस शादी के लिए,
that they united together by.
जिसके द्वारा वो एक हुए थे।
God foreknew it.
खुदा इसको पहले से जानते थे।
And how could such a thing come through that one mother by one father?
तो कैसे वो इस एक माँ और इस एक बाप के साथ ये चीज़ हो सकती थी?
कैसे एक बिलीवर मां, एक बिलीवर बाप के घर में एक अनबिलीवर पैदा हो सकता है?
हाँ जी।
क्या ऐसा भी हो जाता है?
यस ब्रदर,
हम्म, That's right.
ये बात सही है।
One a very evil person
एक बहुत दुष्टजन
and another very good person.
और एक बहुत ही भला इंसान।
And how that the good person looked to be the evil
और कैसा दिखता था ये कि जो भला इंसान है वो बुरा दिख रहा था
and the evil looked to be the good.
और जो बुरा इंसान था वो अच्छा दिखता था।
You see, time proves what is right.
समय साबित करता है क्या चीज़ सही है।
Now, there's always has been, always will be God's program.
और ये हमेशा से राय और होगा खुदा की योजना।
God cannot change his program
खुदावंद अपनी योजना को बदल नहीं सकते
because he makes his program perfect because it's part of him.
और वो हमेशा अपनी योजना को सिद्ध करते हैं क्योंकि वो इसका उनका हिस्सा है।
I'm just jumping over because I need to read some other things.
मैं आगे जंप करके जा रहा हूँ मुझे कुछ और चीजें पढ़नी है।
How they were fighting in the womb.
कैसे वो कोख में लड़ रहे थे,
I'm just jumping over.
मैं जंप करके आगे जा रहा हूँ।
And before either one was born,
और इससे पहले कि दोनों में से कोई भी पैदा हो,
God said, I love Jacob and hate Esau.
खुदा ने कहा मेरी प्रीति याकूब के साथ है, लेकिन मैं एसाव को नफरत करता हूँ।
Before either one was born.
इससे पहले कि उन दोनों में से कोई भी पैदा हो,
So how ought we to feel?
तो हमें कैसा महसूस करना चाहिए?
Someone who has got to speak to you and invite you to come to his table and to his home
कोई अगर आपको आपके अपने घर में बुलाए और अपनी मेज पे आपको मंत्र आमंत्रित करे,
and be his son or daughter,
sorry,
invite you to be his son and daughter.
और आपको बुलाए कि आप उसके बेटे या बेटी हो,
There's nothing so great as that.
इससे बड़ी कोई और बात है नहीं।
I'm going to further, further down.
मैं आगे बढ़ रहा हूँ।
These two boys, if you'll notice their nature,
ये दो लड़के, अगर हम ध्यान से देखें उनके स्वभावों को,
one of them was a spiritual man.
उनमें से एक आत्मिक मनुष्य था, वो याकूब था,
That was Jacob. And the carnal man was Esau.
और जो शारीरिक इंसान था वो था एसाव।
But they were both religious.
लेकिन दोनों धर्मी थे, धार्मिक थे।
And that same thing has took place all down through the age.
और यही चीज युगों युगों से होती आई है,
The carnal and the spiritual.
शारीरिक और आत्मिक।
Esau represented the man of the earth,
एसाव इस जमीनी शख्स को दर्शाता है, प्राकृतिक, धार्मिक, और उसकी तरफ़ उसका झुकाव है, लेकिन कभी वहाँ तक पहुँच नहीं पाया।
natural, religious, inclined, but never able. It wasn't in him to do it.
उसके अंदर यह था ही नहीं इस बात को करने के लिए, वो इसको कर नहीं सकता था।
He couldn't do it. It never was in him to be able to climb past the things of the world, the carnal things.
और वो कभी भी उसके अंदर ऐसा था ही नहीं कि वो संसारिक चीज़ों के परे जा पाए।
उसके लिए ये हो ही नहीं पाया कि वो संसार पे जीत प्राप्त करके खुदाई चीजों को प्राप्त कर पाए।
सच बात है,
उसमें था ही नहीं है।
बिल्कुल सच है।
But Jacob, it was just so easy for him to do it.
लेकिन याकूब इसके लिए तो बहुत आसान था इस काम को करना।
कुछ लोगों के लिए खुदा के साथ चलना बहुत आसान है
आमेन, आमेन।
और कुछ लोगों के लिए चाहकर भी वो चल नहीं पाते।
सच है।
मैंने किसी से कहा, आप चर्च आइए और अपनी आत्मिकता बढ़ाइए। ब्रदर, मैं आना तो बहुत चाहता हूं, लेकिन मेरे साथ ये प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है? मेनली आप जानते हैं जॉब्स की जो प्रॉब्लम्स होती हैं। मैं ब्रदर देखिए, आपको ही देखना होगा। संडे की मीटिंग है, ट्यूसडे की मीटिंग है, थर्सडे की, आप भी किसी ना किसी आठ ग्रुप्स में से एक ग्रुप में होंगे, तो आपके पास ऑप्शन है। ऑप्शन क्या नहीं है एक्चुअली, तो ऑप्शन नहीं है ये। भाई लाल ने तो ये कहा था जो ना है उसको चर्च से बाहर निकालो। टाइटस भाई को याद होगा। हम लोग ये काम अभी इतना कर नहीं रहे। समझ मारी है भाई? ये जो चीज थी ना कि आज छींक आ गई, आज बादल आ गया, ये चीज चलती नहीं थी। चलती तो खैर आज भी नहीं है, और खुदा सभी आते हैं, प्रभु का धन्यवाद हो। कुछ लोगों के लिए मीटिंग आना बहुत आसान है। सोचा आपने? उन्हें बड़ी मशक्कत नहीं करनी पड़ती मीटिंग आने के लिए। कुछ हैं जो चाह कर भी नहीं आ पाते, तो यहां पे आके कनात करते हैं कि घर बैठ के हम ऑनलाइन सुन लेंगे। सुना आपने? अब इसको हुए कम से कम एक साल से ज्यादा हो चुका। समझ मारी आपके? कोई नहीं ब्रदर, अब तो चाहे मैं ड्राइव कर रहा हूं, कहीं पर भी हूं, मैं ऑनलाइन कनेक्ट हो जाता हूं। वैसे मैंने अपने बॉस से कह दिया है, लेकिन बात जो भी है, आप ब्रदर विक्ट्री प्राप्त नहीं कर पा रहे कि आप खुदा के भवन आ पाए चर्च में, जहां दो या तीन मेरे नाम से इकट्ठा होते हैं, मैं वहां हाजिर होता हूं। आप वहां हाजिर नहीं हो पाते, आपको यह रहम नहीं मिल पाता। वही तो कह रहे हैं यहां पे। अब माफ करिए अगर शब्द मेरे कड़वे लगे, मैं किसी का न्याय नहीं। एसाव ने बहुत चाहा एसाव ने बहुत चाहा खुदाई जीवन जीना, लेकिन नबी ने कहा, एसाव नुमा लोग कोशिशें करेंगे, लेकिन उनमें है नहीं कि वो दुनिया पे जय प्राप्त करके मसीह के साथ चल पाए। आइए एक मिसेस एसाव देख लेते हैं। बहन, आपको समझ में आ रहा है, बपतिस्मा तो लेना है, लेकिन हमें फिर मसीह जीवन भी जीना होगा। बाल आपके लंबे होना चाहिए, आप, आप बाल नहीं कटवा सकती या ट्रिम करवा लें, और ये भौएं मड़वाना और ये तमाम चीजें, फेशियल फेशियल, ताकि तो फिर मैं स्कूल कैसे जाऊंगी? और हमें बताया कि मर्दों के ड्रेस नहीं पहने, but what can I do?
मैं क्या कर सकती हूँ?
हमारी नर्सिंग में तो पैंट्स ही पहनने को बोलते हैं, और हमारे बच्चों को बता रहा कि पैंट्स पहनो, पैंट्स। तो शायद नामान के समान खुदा समझ लेगा नहीं। जैसे नामान को ने कहा कि एक चीज है कि जब मेरा मालिक झुकता है तो मेरे को मेरे पे टेक लेता है तो मुझे भी झुकना पड़ता है, तो खुदावंद समझेंगे। तो खुदावंद यहां पे होके नबी की आवाज में समझ रहे हैं, बिल्कुल ठीक समझ रहे हैं। मारी आपके कि आप सही कह रहे हैं, आप सही कह रही हैं, आप में है नहीं। क्या बोला? आप में है नहीं कि आप दुनिया पे विजय प्राप्त कर सकें, मेरी सुपुत्री या जो भी कह लें। क्या करें? वो कहते हैं पैंट्स पहनो। हमने तो कॉलेज में जाके बात करी और पूरे कॉलेज में खुदा का धन्यवाद हो, कोई कोई बड़े बड़े शेखी की बात नहीं है। सारी लड़कियों में एक तीन लड़कियां थीं जो यहां बैठी होंगी इस वक्त, जो पैंट्स नहीं पहनती थी। एक दिन भाई साजी से वो गार्ड मिला कि आपकी वो तीन लड़कियां बिल्कुल अलग दिखती हैं पूरे कॉलेज में। क्या बोला साजी भाई? तो ये सच्चाई है। अब वो कह दिया प्रिंसिपल ने पैंट पहनो, और ये तो हाउस ड्रेस का है, कोट जो भी है, पैंट तो पहनना पड़ेगी। हमने भी सोचा अभी तो छोटी लड़की है, बड़ी नहीं है, पहना दो। समझ मारी आपके? एसाव के अंदर है नहीं कि वो दुनिया पे काबू प्राप्त करके खुदा के साथ चल पाए। ये बोल रहे हैं भाई ब्रैनम। और एक याकूब है जिसके लिए बहुत आसान है कि वो खुदा के साथ चल सके। क्या करता मैं, मेरी कोशिशें जारी हैं। तो ऐसों से मेरा भी जवाब है, लगे रहो, एक दिन रैप्चर भी हो जाएगा, कलीसिया भी उड़ के चली जाएगी, जिन्हें जाना है वो जा चले जाएंगे। तुम अपनी कोशिशें लगाते रहो मीटिंग अटेंड करने की।
जो आज तक तो सफल हो नहीं पाए इतने दिनों में। ऐसा शख्स जो खुद मीटिंग अटेंड ना करे, अब वो चाहे कि उसकी बीवी चर्च में आए। आप कौन सा उदाहरण है? सबसे बड़ा उदाहरण तो आप ही हैं। तुम्हारे बच्चे, तुम्हारी पत्नी पहले तो आपको देखेंगे, जिसको एक बिलीवर का तमगा दिया गया। आप ही चर्च नहीं आते तो आपकी बीवी, भैया प्रार्थना करिए, मेरी वाइफ अभी मैसेज में नहीं है। वो मैसेज में कहां से आए? मैसेज में आने के लिए सबसे बड़ा रोड़ा तो आप ही हो। तुम्हारी जिंदगी, अभी कुछ दिन मैं सॉरी मैं हिंदी में बोल रहा हूं कुछ बातें, कुछ दिन पहले की बात है, हमारे जानने वाले सर्कल में, ऑफ कोर्स वो एक गुजरों में से हैं, मतलब ही is non Christian, तो मुझे अप्रोच किया, उन, उनका एक काफ़ी बड़ा कारोबार है, बहुत बड़ा बिजनेस, में नाम नहीं लेना चाहता। उनका एक वर्कर था, उसका हमने ट्रीटमेंट भी किया, तो मेरे पास फ़ोन आया कि डॉक्टर साहब, मैंने कहा बोलिए सर क्या बात है। ये मेरा ड्राइवर है, इसका यार वो स्कूल है बदरपुर में कोई नॉटरडैम करके, और फिर कोई दूसरा स्कूल भी बता रहे थे, ये इसमें बच्चे का एडमिशन करवा दो ग्यारहवीं में। मैंने भैया मैं तो इन चीज़ों से बहुत दूर हूँ, मैं कहाँ से करवाऊँ। फिर खैर हमें ध्यान, हमारी एक पड़ोस थी, थी वो नहीं बोले वो मसीगढ़ में एक चर्च है जो ये पड़ता है यहाँ पे फ्रेंड्स कॉलोनी के पास, सुखदेव विहार मसीगढ़, तो वहाँ पे वो कैथलिक्स हैं, उनके पास जाओ, अगर उनका फादर लिख दे तो स्कूल में एडमिशन हो जाएगा। हमने कहा लेकिन देखिए फादर कैसे लिखे, फादर तो लिखेगा उनके लिए जिनका बैप्टिज्म हुआ, और बपतिस्मा होता है, मसीह को कबूल करना होता है। तो मालूम फोन की दूसरी तरफ से क्या बोलता है, हो जाएगा बपतिस्मा, क्या करना है बताइए, करना क्या है एडमिशन के लिए। सुना मेरी, मेरी बात सुनिए, बपतिस्मा सॉरी एडमिशन के लिए करना क्या है, बपतिस्मा। उसे लड़के से कह दूंगा दिलवा देगा, समझ मारी है। और थोड़े समय और जो क्रिश्चियन बनना है वो भी बन जाएंगे। सुन रहे हैं आप? ये फोन पे मुझसे कहा, खैर क्योंकि बात कैथलिक्स की थी उनकी थी, हमने कहा ऐसा है सर मैं उनका नंबर आपको दे देता हूं, आप उन्हीं से बात कर लें, बाकी मेरी इतनी मदद काफ़ी है, मैं इससे आगे आपके साथ क्या बढ़ूं, मेरा तो कोई रोल है ही नहीं। एक मित्र थे तो इसलिए मैंने उनके साथ इतनी बात करी। कुछ लोगों ने यही समझा, उस चर्च में वो लड़की है, उस चर्च में वो लड़का है यार, बहुत बढ़िया लड़का और हमें बहुत पसंद आया उसके साथ। लेकिन अब उनके पास्टर का कहना यह है कि उस मैसेज को कबूल करो। समझ में आ रही है? तो कोई नहीं। सुन मेरी बेटी, ले ले बपतिस्मा, लिखवा दे नाम पंद्रह अप्रैल वाली लिस्ट में। मैं कोई आ रहा है ना पंद्रह अप्रैल, इसलिए मैं ये बोल रहा हूं। पंद्रह अप्रैल की लिस्ट में नाम, स्कूल में एडमिशन चाहिए, सर्टिफिकेट बनवाना है फादर का, कहां से मिले? वो तो क्रिश्चियंस को ही मिलता है। क्रिश्चियन बन जा, थोड़े दिन के लिए बन जा, ले ले बपतिस्मा, सर्टिफिकेट तो मिल जाएगा। क्या बपतिस्मे इसलिए होते हैं? हम्म। और अगर सोने पे सुहागा कहूं, यहां का कोई ऐसा काम करे तो फिर कैसी बात रहे? चर्च आना बिल्कुल नहीं, आना का मतलब आना है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अब एडमिशन का टाइम है, अप्रैल का टाइम, अप्रैल का टाइम फूल की बहार और नई क्लास होती है, नहीं होती? जब फूल खिलते हैं नई टीचर लगती है। ये मैंने बारह साल में देख लिया, बारह साल के बचपन से देखते आ रहे हैं। अब ऐसे टाइम पे दौड़ भाग होती है नर्सरी, केजी और जगह जगह के लिए। ऐसे टाइम पे ये क्रिश्चियन कॉन्वेंट स्कूल्स बहुत अच्छे हैं, इनमें अगर बात बन जाए, लेकिन भैया वही बात है, क्रिश्चियन होना चाहिए। बपतिस्मे का सर्टिफिकेट कहां से लें? कोई तो पादरी मानता नहीं, कोई बात नहीं, एक दरवाजा खुला है, करवा दो बैप्टिज्म। बाद में चर्च मत आओ, आओ चलो ना चलो, क्या फर्क पड़ता है, एडमिशन तो हो गया। यही तो चाहत थी मिस्टर एसाव की। मैं आज इस आत्मा पे चोट मारना चाहता हूं। ये खुदा की आत्मा नहीं है। निखर शारीरिक लोग, सिर्फ शारीरिकता, कोई आत्मिकता नहीं। यहां बैठ के क्या सीखते हैं? मुझे तो वो लड़का अच्छा लगता है, बहुत प्यारा लड़का। उन्हें बादल अब नहीं दिखता, थोड़े समय दिखता है, लेकिन बादल की जगह अब एक और चेहरा आ गया है सामने। लड़के को लड़की दिखती है। क्या है लड़की यार, मजा आ गया। कोई ना कोई दिन मैं इसको पा के रहूँगा फिल्मी अंदाज में। ब्रदर यहाँ तो चलेगा नहीं वो अंदाज, मारी आपके। कोई ना कोई दिन तो मैं मैं अपने डैडी से कहूँगी कि आपको जो भी होगा, कोई नहीं, ख्वाब से शुरू कर लेते हैं। मैंने आपको ड्रीम में देखा। सबसे बढ़िया शुरुआत तो यह है, ड्रीम, खूबसूरत सुहावने सपने। आपको मैंने ड्रीम में देखा। And you know brother, I saw you in the dream. ऐसे स्वप्नदर्शियों को मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ, समझ में आ रही है? और ऐसे स्वप्नदर्शियों के लिए मैं मुँह पे बोल रहा हूँ, अय्यूब की किताब बहुत बढ़िया है, भाड़ में जाएँ तुम्हारे सपने।
Yes, brother. हाँ जी।
अब अगर बचना चाहते हो अय्यूब से कहो कि वो दुआ करे,
Amen, amen, amen.
वरना तुम गई, तुम गए। कई ऐसे सपने जिनको मैं यहाँ मंच पे बोलना नहीं चाहता, मैं बोलना भी नहीं चाहता, लेकिन ये सपने दिखाते हैं कि आप निखर एसाव के समान शारीरिक हैं मेरी बहन और मेरे भाई, और ये दो आत्माएँ हैं। मैसेज के नाम पे कुछ नहीं। शादी बनवाना, शादी तोड़वाना, ये जानते हो, लेकिन संदेश क्या कहता है इसके बारे में एबीसीडी नहीं मालूम। शर्म आना चाहिए। अहंकार से भरे हुए लोग। बच्चों का क्या हाल, खानदान की क्या गवाही, वो तो खैर दूसरे लोग बताते ही हैं। एक नहीं, बात एक की नहीं हो रही, बात अब कईयों की हो रही है। जब एक जगह से, फिर दूसरी जगह से, फिर तीसरी जगह से, फिर चौथी जगह से, फिर पांचवी जगह से एक ही बात सुनने को मिले तो फिर आप समझ सकते हैं। बाइबल पढ़ने का टाइम नहीं मिला आज तक प्रॉपरली, संदेश सुनने का टाइम नहीं मिला प्रॉपरली आज तक, क्योंकि एसाव के लिए बहुत डिफिकल्ट है कि वो खुदा के साथ चल सके, और एक के लिए बहुत आसान है। अब बात यह है, क्या एसाव को याकूब बना सकते हैं? उसने फोन पे बात बोली, मेरा दिमाग खोल गया। अरे मसीह की आत्मा होती तो नहीं खोलता।
उनके तो गाल पे तमाचे भी मार दिए, उनका तो खून नहीं खोला। तुम्हारा क्या बड़े कम तापमान का खून है जो खोपड़ी दो मिनट में भन्ना जाती है एक फ़ोन कॉल पे? मैं भी देख लूँगा। कोई नहीं, देखो, करो, जो ज़िंदगी बितानी है बिताओ, लेकिन इसका जवाब अब देना पड़ेगा। याद रखना, मैं भी इस आदमी से बदला लेके छोड़ूँगा। पांचवी मोहर पड़ी ब्रदर, अगर वो दुल्हन होती तो बदला नहीं मांगती। तो ये बदले की आत्मा मांगने वाले तो यहूदी रहे। तो ये बदले की आत्मा में अपना रोष प्रकट करना कलीसिया के ही अंदर, ये क्या दिखाता है? क्या मिला आपको? मैं बताता हूँ क्या मिला। एक चर्च, आपको एक चर्च मिला, the Assembly of Lord Jesus Christ Tughlakabad extension, जिसमें आके आप बैठें और आपके माथे पे एक ठप्पा लगे, चर्च मेंबर, बस, इसके आगे कुछ नहीं। मैं मुँह पे कह रहा हूँ, कुछ नहीं। आत्मिकता के नाम पे आप एक धब्बा हैं। आइए थोड़ा आगे पढ़ें। But Jacob, it was just so easy for him to do it.
लेकिन याकूब के लिए इतना आसान था इस काम को करने के लिए।
आप देखना, ये सब बदले में घूमने वाली आग वाले आपको वो मिलेंगे जो यूजुअली आपको चर्च में ज़्यादा दिखेंगे नहीं। बहुत नहीं आते चर्च। क्या करें, अपनी बारी में ही तो आ सकते हैं। ट्यूसडे को थोड़ी ना बारियाँ लगती हैं,
हाँ जी।
और ये तो आज पहला ट्यूसडे है नहीं है? आप डांट क्यों रहे हैं? वो तो हमारी बारी जब आएगी महीने में एक दफा तभी तो आएँगे। तो ये तो आपका कहना गलत है कि आप हमें देख नहीं पाते, हम तो महीने में एक बार आएँगे। <laughs> क्या बोलूं आपसे, ट्यूसडे को तो खैर बारी लगती नहीं है, लगती है सुनील भाई, आज तक नहीं लगी। ट्यूसडे को कहां है आप? मीटिंग शुरू होती है साढ़े सात बजे, मैसेज चालू होता है करीब पौने आठ, आठ बजने में दस मिनट पे कि जो जिसकी लेट ड्यूटी भी छूटे वो भी ज्वाइन कर ले।
मेरी तो भैया नौ बजे तक है। हमने कहा आप तो महान हैं। मेरा बॉस मुझे नहीं छोड़ता। मैंने कहा बिल्कुल ठीक कहा आपने, कहां से छोड़ेगा? अब दुआई है कि तुम्हारा बॉस तुम्हें छोड़ पाए। ब्रदर प्रेयर करिए, जारी हैं प्रेयरें। आगे थोड़ा सा पढ़ते हैं। Remember one thing,
एक बात याद रखिए,
to achieve something with God you need to take decisions.
खुदा के पास आकर कुछ प्राप्त करने के लिए आपको ज़रूरी है कि आप फैसला लें।
There's something.
बात है,
It was not, Brother Branham said that the one served idol, another one served God.
नबी बता रहे हैं ऐसा नहीं कि एक मूर्ति पूजक था और एक खुदा की, की सेवा करता था।
ऐसा नहीं कि एक खानदान का मूर्ति पूजक है। नहीं, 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 नहीं। या मूर्ति पूजक और खुदा के विश्वासियों की बात नहीं हो रही। They were both servants of God.
वे दोनों खुदा के दास थे।
Now pay close attention to the scriptures.
और वचन पे ध्यान से अपनी तवज्जो दें।
Not everyone that said, Lord, Lord will enter in,
हर एक जो कहता है प्रभु हे प्रभु, वो खुदा के राज में प्रवेश नहीं करेगा,
but the one that doeth the will of my Father which is in heaven.
लेकिन वो जो मेरी पिता, मेरे पिता की इच्छा को पूरा करता है जो स्वर्ग में है।
Now, if you notice, Jacob had one thing that he wanted.
अगर अब आप ध्यान दें, याकूब के पास एक चीज थी जो वो चाहता था,
Because according to the word, the blessings and the, the good thing laid in the birthright.
क्योंकि वचन के अनुसार जो बरकतें हैं और तमाम बाकी चीजें जो थी वो उस पहलौठे के हक में पाई जाती थी।
And Jacob, that was his only objective.
और याकूब, और याकूब का केवल एक ही उद्देश्य था,
The only thing he had in mind
केवल चीज जो उसके मन में थी,
was get that birthright.
और वो क्या थी कि वो उस पहलौठे के हक को प्राप्त करे। आमीन, आमीन।
And Esau despised it.
और, और एसाव ने इसको हिक-, हक, हकीर जाना, तुच्छ जाना।
अभी मैं आगे, the one that actually had it
वो शख्स जिसके पास वास्तविकता में पहलौठे का हक था, उसको उसने तुच्छ जाना,
despised it, or he was ashamed of it.
या मैं कहूं कि वो उससे शर्मिंदा था।
But Jacob wanted it.
लेकिन याकूब उस पहलौठे के हक को चाहता था,
Regardless of how he got it, he wanted it.
चाहे किसी भी रीति से उसको यह मिल जाए, उसको वो उसके अंदर चाहती कि उसको यह मिल जाए।
That's the way with the spiritual believer today.
और यही चीज होती है एक आत्मिक विश्वासी के साथ भी।
He doesn't care how much you laugh at him, how much fun you make,
उसको जर्ती भर परवाह नहीं होती कि आप उस पर कितना उसका मजाक उड़ाएं या कितना उसके ऊपर आप हंसे,
how ridiculous he has to act to the carnal mind.
और शारीरिक मन के सामने चाहे उसको कितना भी पागलपन करना पड़े।
लगे एक पागल सा.
लगे पागल सा।
His only objective is the birthright.
उसकी केवल और केवल उद्देश्य है वो पहलौठे का हक।
He wants to get to God.
वो खुदा के पास पहुँचना चाहता है।
You know why?
आप जानते क्यों?
Because it's born in him.
क्योंकि ये उसके अंदर पैदाइशी चीज़ है। आमीन।
It was from his birth that he would follow Christ.
ये उसके अंदर पैदाइशी चीज़ थी कि वो खुदावंद का अनुकरण करे।
You know what's the next line?
आप जानते हैं अगली लाइन क्या है?
He can't help it.
वो इसमें अपनी मदद नहीं कर सकता।
He has to follow God.
उसको खुदा के पीछे चलना ही है।
He has to get the birthright.
उसको पहलौठे का हक पाना ही है।
He has to.
उसको करना ही है।
It's in his nature.
यह उसके स्वभाव में है।
His job, his family, his everything is behind.
उसका परिवार, उसकी नौकरी, तमाम चीज़ें पीछे है।
He puts God first.
वो पहले खुदा को स्थान देता है।
You know why?
आप जानते क्यों?
It's in him.
ये चीज़ उसके अंदर पाई जाती है।
It was in him.
ये उसमें था।
Yes.
जी हाँ,
He can't help it.
वो इसमें, इसकी, इसमें मदद नहीं कर सकता।
Jacob means supplanter or deceiver.
याकूब का मतलब है अड़ंगेबाज या धोखा देने वाला।
But after finding and coming into possession of the birthright,
लेकिन जब उसको वो पहलौठे का हक मिल गया और उसके कब्जे में आ गया, वो बदल गया।
he was changed. That's the carnal change.
यह है वो शारीरिक बदलाव।
He was then called Jacob,
तब उसको कहा गया या उसको तब कहा जाता था याकूब, एक खुदा के साथ एक राजकुमार जो उसके साथ मलयुद्ध में गया,
a prince with the Lord who has wrestled with him. The carnal believer today,
जो शारीरिक विश्वासी आज
ये कार्नल बिलीवर, कार्नल बिलीवर तो डिनोमिनेशंस में ही मिलते होंगे।
नो सर,
ये शारीरिक विश्वासी मेथोडिस्ट, तीस हजारी का church, redemption church, Lodhi colony का, सॉरी हाँ वो जो मेथोडिस्ट चर्च है, ऐसी जगहों पे होंगे ये कार्नल बिलीवर। तुगलकाबाद में थोड़ी ना है। The carnal believer today,
जो आज शारीरिक विश्वासी है,
oh, as long as I go to church
ओ जब तक मैं चर्च जाता रहूँगा और जो कुछ उचित है वो करता रहूँ।
and do what's right, बस मुझे सही करते रहना चाहिए, बस यही है मेरे लिए कि मैं सही करता रहूँ, अच्छा, अच्छे काम, बस यही करते रहो, चर्च जाते रहो और अच्छे काम करते रहो।
अच्छे काम, हाँ जी,
समझ आ रही है?
जी हाँ, इससे क्या फर्क पड़ता है?
What difference does it make? That's Esau's group.
यह है एसाव वाला झुंड।
He still makes fun and despises the birthright.
वो अभी भी मज़ाक उड़ाता है, मखौल उड़ाता है उस पहलौठे के हक का।
He doesn't care for it.
वो इसकी रत्ती भर परवाह नहीं करता।
But Jacob loved it.
लेकिन याकूब की प्रीति इस पहलौठे के हक से थी।
And the spiritual man today and the spiritual woman that's elected, predestinated of God
और आत्मिक जन आज और आत्मिक स्त्री जो चुनी हुई है, खुदा के द्वारा पहले से ठहराई गई है ताकि वो अनंत जीवन को प्राप्त करे।
to come to eternal life, if they have to sell everything they got,
अगर उनके पास जो कुछ है, अगर उनको बेचना भी पड़े,
if they have to take the name off of every church book
अगर उन्हें हर एक चर्च की किताबों से अपने नाम को कटवाना पड़े राष्ट्र में,
in the nation, they still want that birthright.
उनको अभी भी वो पहलौठे का हक चाहिए।
It's the only thing that matters to them.
यही वो चीज़ है जो उनके लिए फ़र्क जिसको पड़ता है।
Just get that birthright.
केवल उस पहलौठे के हक को प्राप्त कर ले, इतना ही उनको चाहिए, चाहे कैसे भी मिल जाए,
That's all. No matter how, what level they have to come on.
चाहे किस हद तक उनको जाना पड़े,
If they have to get down at the altar
अगर उन्हें वेदी पे झुकना पड़े
and cry, boo-hoo.
और रोना पड़े बूहू,
If they have to run through the places
अगर उन्हें जगह ब जगह भागना पड़े
and go back and make things right
और जाकर के चीज़ों को सही करना पड़े
and sell what they got or give away everything
और अपनी तमाम चीज़ों को बेचकर जो कुछ उनके पास है वो दे दे
they have and become a pilgrim and a stranger,
और वो बन गए यात्री और मुसाफिर, इससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
it doesn't matter. They want the birthright.
उन्हें केवल वो पहलौठे का हक चाहिए
That's all they are interested in, the birthright.
और केवल मात्र उनकी दिलचस्पी किस चीज़ में है? उस पहलौठे के हक में।
Now don't blame them, people.
आप उन लोगों को आप, आप दोष, आप दोषी ना लगाएँ, वो इसमें अपनी मदद नहीं कर सकते।
They can't help it. They were predestinated to that,
God richly bless you. वो इसके लिए पहले से ठहराए गए थे
elected to it.
और इसके लिए पहले से चुने गए थे। Amen.
My.
My my.
Yes, yes, yes.
जी हाँ, जी हाँ।
I'll show you something else.
मैं आपको कुछ और दिखाता हूँ।
I'll jump further down.
मैं आगे जंप करके जाता हूँ।
Same thing with Esau and Jacob.
वही चीज एसाव और याकूब के साथ भी है।
Esau seemed like a better man.
एसाव दिखता था एक बेहतर पुरुष।
I'm directly reading from the message.
मैं सीधे सीधे आपके सामने संदेश से पढ़ रहा हूँ।
He settled down
वो सेटल हो गया
and done charitable things.
और उसने क्या चीजें करी? धर्मार्थ चीजें की।
He took care of his old blind daddy,
उसने अपने बूढ़े बाप की सेवा की
got him venison
और जाकर के लिए उसके लिए हिरन मार के लाया और उसकी, उसकी परवाह की और बड़ा अच्छा लड़का था।
and taken care of him, and was a good boy. Many things that carnal believers do,
कई चीजें जो कि शारीरिक विश्वासी करते हैं
do in the line of religion.
और वो धर्म के बिल्कुल लाइन में है, धर्म की लाइन में करते हैं और सामाजिक सेवा करते हैं,
धर्म की लाइन में करते हैं। Helping societies, helping societies,
समाजों की सेवा करते हैं,
सोसाइटीज की मदद करते हैं, and paying off of hospital bills for people
सोसाइटीज की मदद करते हैं और जाकर के लोगों के लिए अस्पताल के बिलों को अदा करते हैं और धार्मिक चीजें।
and religious things. But that's not what I'm talking about.
लेकिन ये वो चीज नहीं है जिसके बारे में मैं बोल रहा हूं।
ठीक है, मैं चर्च नहीं आ पाता, लेकिन चर्च में जब मैं किसी गरीब को देखता हूं, देखती हूं, मेरी मुट्ठी हमेशा खुली रहती है।
Oh brother, God bless you.
सुना आपने?
Yes sir.
मेरा ये गरीब भाई लो, मेरी गरीब बहन लो। समझ में आ रही है? नबी कह रहे हैं धर्म के नाम पे ये सारे काम होते हैं। वो बेचारा गरीब वहां एडमिट है, किसी को चर्च में समझ में नहीं आया, लेकिन ये गए, ये गया, ये गई, उनका हॉस्पिटल का बिल पे ऑफ करवा दिया, उनके अस्पताल का बिल चुकवा दिया। नबी ने कहा एसाव ऐसे काम बहुत करता है। आपको आज मैसेज बड़ा अजीब लगेगा, मैं आपको इस कामों को करने से मना नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपको कुछ दूसरी बात बता रहा हूं।
Bless you brother, God bless you.
वैसे चर्च में किसी को क्या याद नहीं आया कि मैं भर्ती था? समझ में आया? लेकिन ये फलाने फलाने हैं, जाओ ब्रदर, मैं अब चाहूंगा कि अपना कोई नहीं ब्रदर जाओ, आपका बिल पे हो चुका। आंखों में आंसू, गॉड ब्लेस यू ब्रदर, आप मेरे लिए भाई नहीं है, खुदा का दूत हो। और ये वो थोड़े समय के लिए खुदा का दूत बन गए। समझ में आ रही है? मीटिंग में लेकिन जब बैठते हैं तो सिर पे से मैसेज उड़ता है, रेवलेशन के नाम पे नदारद, रेवलेशन के नाम पे नदारद। हाथ हमेशा खुला है। इनका नाम है मिस्टर बख्शी, बख्शीश देने वाले, बख्शीशें देते रहते हैं। हमारे घर से कोई खाली नहीं जाता, राहों पे चौराहों पे जब कोई मिले दे देते हैं। सच मारी आपके। और जहां चर्च में कोई हुआ भाई, भाई हमारे चर्च का ही तो भाई है, गॉड ब्लेस यू। और ये पुरानी कलीसिया में था, जिसके लिए प्रभु यीशु ने कहा भला होता कि ये भी करते और इन बातों को <laughs> इनको भूल गए और ये करते रहे तो फायदा क्या हुआ। एसाव अस्पतालों के बिल चुकाता है, चर्च के पंखे बदलवाता है। आइए मैं कुछ और लाइनें बोलूं। सेवाएं बहुत देता है, लेकिन एसाव से पूछ वचन समझ में आया? इसकी खोपड़ी नहीं चलती। माफ करना, मेरे बड़े कटु शब्द हो सकते हैं।
इनका वचन में दिमाग छोड़िए, दिल में कहूँगा, जिसे मुकाशवा का केंद्र कहते हैं, वो मुकाशवा इन्हें नहीं मिल पाता। दूसरों की हेलेलुया पे जीते हैं और दूसरों की आमीनों पे इनकी आमीन होती है। इनकी अलग से इकलौती आमीन सुनने को जल्दी मिलेगी नहीं। जब दूसरे की आमीन होगी तब इनकी आमीन होगी। कर दो यार, कहीं ऐसा ना हो कि पूजा सब तो आमीन कर रहे थे और एक आप ही थे जिसको मैसेज समझ में नहीं आ रहा था। तो कवर हो जाओ आमीन बोल के, हेलेलुया बोल के, सबके में जुड़ जाओ। Paying off hospital bills for people
लोगों के लिए अस्पताल के बिलों को अदा करते हैं और धार्मिक चीजें,
and religious things, but that's not what I'm talking about.
लेकिन ये वो चीज नहीं जिसके बारे में मैं बोल रहा हूं।
What about other religions?
दूसरे धर्मों के बारे में क्या क्या ये चीज नहीं चल रही वहां पे?
Isn't that happening? क्या वहां लंगर नहीं लगता?
बिल्कुल लगता है ब्रदर, कोट कंबल बढ़ते हैं।
सुनाइए आपसे। दिल्ली कलीसिया पे एक आरोप लगा कुछ समय पहले, पता नहीं आप में से कितनों ने सुना। थर्सडे की फास्टिंग प्रेयर मीटिंग में चर्च के लोगों से पैसा मांगते हैं। सुन रहे हैं आप? कंट्रीब्यूट करो और फिर खाना बनाओ और फिर चर्च में जो भी आएंगे उस दिन फास्टिंग में खाओ। बोलते ये तो बाकी धर्म में भी है, कहते हैं जो अपने लोगों को यूं ही इफरात खाना दे देते हैं। भैया मैं पूछता हूं, यह धर्मशाला है क्या? ये चर्च है या धर्मशाला? या हमने यहां धर्मशाला खोल रखी है? जहां मैं फरीदाबाद में रहता हूं, रास्ते में एक मस्जिद पड़ती है, दिल्ली छह उसका नाम है। वहां पे लिखा है रोटी बैंक। जगह जगहों पे आपने पढ़ा होगा, एक होता है रोटियों का बैंक। कोई गरीब आए उसको रोटी मिलेगी, कोई खाली पेट यहां से नहीं जाएगा। समझ में आए आपके? हर संडे यहां बहने लगे सांबर बनाने में और कुछ बनाए चावल। आप आओ, मैसेज सुनो, खाओ और यहां से जाओ। तब बाइबल में पाया कि ऐसा ही तो मसीह ने एक बार किया था, और फिर अगले दिन <laughs> ये वाली आयत भूल जाते हैं। और तब मसीह ने कहा तुम इसलिए नहीं आए कि तुमने वचन सुना था।
सच है,
क्या ये आयतें नहीं पढ़ाई देती? क्या ये आयतें नहीं दिखाई देती?
सच है ब्रदर।
लेकिन इसलिए कि तुमने कल,
खाना खाया था।
आज की भाषा में चावल सांबर पापड़ खाया था।
ठीक है नहीं? तो खुदावंद भी कोई चैरिटेबल सोसाइटी चलाने नहीं आए थे। हाँ, एक बार उन्होंने अपने मन में प्रेम में होके एक काम किया। ये तीन दिन से मेरे साथ, इनके पास कुछ खाने को नहीं, कुछ खाने को दो, और एक मौत हुआ, उन्होंने खाने को दिया। क्या आप मसीह करते नहीं? खूब करते हैं। समझ मारी आपके? लेकिन मसीह सबसे पहली चीज ये चाहते हैं कि तुम खोजी किस चीज के हो। समझ मारी आपके?
सच है ब्रदर।
तो यहां पर भी सुबह सुबह संडे को हांडे चले, धुआं उठे, खाना बने, सुबह से शाम तक आओ, खाओ पियो जाओ, लंगर लगाएं। हमारे जो इंतजाम कमेटी वाले हैं वो क्या कहते हैं, रूह अफ़ज़ा और वो जो क्या है लस्सी जो रोडों पे बिकती है पानी मिला के, ये अलग बात है पानी कैसा होता है। लो जी शरबत पियो, गर्मी मिटाओ। ये करने लगे हम लोग यहां पे। तो फिर चेलों ने क्यों कहा कि साथ सुनाम चुनो कि हम क्या तुम्हारे साथ खाने पीने में लगे या हम खुदा के साथ आगे बढ़े? Why I'm saying these things?
मैं ये बातें क्यों कह रहा हूं?
There is a spirit
एक आत्मा है
and we need to hit that spirit.
और जरूरी है कि हम उस आत्मा पे चोट मारें।
You know what happened with Nellie Sanders?
आप जानते हैं नेली सैंडर्स के साथ क्या हुआ?
She came to Christ,
वो मसीह के पास आई,
but she paused again
लेकिन वो फिर से रुक गई
and she was dancing again.
और वो फिर से नाच रही थी।
The cigarettes, I mean, not for Nellie Sanders, your cigarettes will be back.
आपकी सिगरेटें वापस लौट आएंगी, आपकी शराब की बोतलें वापस आ जाएंगी
Whiskey would be back. And you will experience that you are not changed.
और आप इसको महसूस करेंगे कि आप में बदलाव आया नहीं।
You know why?
आप जानते क्यों?
You just got a new heart
आपको केवल एक नया हृदय मिला है और एक नई आत्मा मिली है, लेकिन वो पवित्र आत्मा नहीं मिला।
and a new spirit, but not that Holy Spirit. Power to lead a sanctified life.
एक ऐसी सामर्थ जिसके द्वारा एक पवित्रता का जीवन बिताएं,
And that's what is the birthright.
और यही तो पहलौठे का हक है।
I hope you're understanding it.
मैं आशा करता हूं कि आप समझ पा रहे होंगे।
But doing a lot in the name of charity.
लेकिन चैरिटी के नाम में बहुत कुछ कर रहे हैं।
I hope you're understanding it.
मैं आशा करता हूं कि आप समझ पा रहे होंगे,
Oh, I can just go on because it's a huge message.
क्योंकि ये बहुत बड़ा संदेश है, मैं ऐसे ही चलता रह सकता हूं,
But I want to show you these two characters.
लेकिन मैं आपके सामने ये दो चरित्र रखना चाहता हूं।
In every age, these two spirits just moved on.
हर एक युग में ये दो आत्मा यूं आगे बढ़ती रही।
And now, you know, from Jacob came Israel.
और आप जानते हैं अब याकूब से इज़राइल आया, उसको इज़राइल कहते थे, उसके बारह बेटे थे।
He was called Israel. He had 12 sons. And from Esau came the Edomites,
और एसाव से एदोमी आए
who are friends with Moabites.
जो कि मोआबी के दोस्त थे।
That's right.
क्या बात सही है?
They never entered the promised land.
वे कभी भी वायदे की भूमि में प्रवेश नहीं किए।
If you see their positions on the map and the geography, the prophet explained it, and it's very right. They never were in the Canaan land.
और जैसे अगर आप भूगोल में और इन मैप्स में देखें, जैसे नबी ने समझाया, वो कभी भी कनान देश में नहीं थे।
They lived on the border.
वो सीमा की रेखाओं पे रहते थे।
They were borderline believers.
वो सीमा पे रहने वाले विश्वासी थे।
What is their work?
उनका काम क्या है?
Stop those.
उनके लिए बाधा बने।
उनके लिए फंदा बनो, उनके लिए रोड़ा बनो, लंगड़ी टांग खेलो उनके साथ जो वायदे की भूमि में जा रहे हैं।
सच है brother.
Hire a prophet called Balaam.
और उन्होंने किराए पे एक नबी को लिया जिसका नाम बालाम है।
When Israel came, now that's Jacob actually,
जब इज़राइल आया, ये वास्तविकता में याकूब है और वो एदोम पे आए, जो कि एसाव है।
and they came to Edom. That's Esau. Said, Give us the passage
उन्होंने कहा कि हमें मार्ग दीजिए
so that we will pass through.
कि हम यहाँ से होके गुजर जाएँ,
We'll not say anything.
हम कुछ नहीं कहेंगे।
Even the grass that our cattle eat, we'll pay for it.
यहाँ तक कि जो घास और जो चारे का सामान है जो हमारे मवेशी खाएँगे, हम उसके लिए भी दाम अदा करेंगे।
Esau refused.
ऐसा उन्हें मना कर दिया।
The prophet said,
नबी ने कहा,
that same spirit today says,
आज वही आत्मा कहती है,
we'll have no cooperation with them.
हम उनके साथ कोई भी कोऑपरेशन नहीं करेंगे,
We are not going to, uh, uh, I mean, uh, allow them in the meetings.
हम उनको अनुमति नहीं देंगे सभाओं में,
We are not going to hold meetings for them.
उनके लिए हम सभाओं को नहीं करेंगे
And none of us is going there.
और हमें से कोई वहाँ नहीं जा रहा।
You're getting it?
क्या बात समझ में आ रही है?
Follow that spirit.
उस आत्मा को ध्यान से देखें,
Because it's a spirit that works.
क्योंकि एक आत्मा जो काम करती है।
Who's this man in the corner who's preaching the word?
ये कौन मनुष्य जो कोने में खड़े होकर के वचन का प्रचार कर रहा है?
And we are the stalwarts.
और हम तो बड़े बड़े मुड हैं,
We know the message in and out.
हम तो संदेश को अंदर बाहर भली भांति जानते हैं।
That's what the Pharisees thought in the days of our Lord Jesus.
और यही तो कुछ सोचा था फरीसियों ने हमारे प्रभु यीशु मसीह के दिनों में,
They wanted a no cooperation movement with him.
और उसके साथ बिना सहयोग वाला एक मूवमेंट उन्होंने किया,
And that same spirit works today.
और वही आत्मा आज भी काम करती है।
Why should we cooperate?
हम इनके साथ क्यों सहयोग दिखाएँ?
We'll not go there.
हम वहां नहीं जाएँगे।
Sorry, you can't go from amongst us.
हाँ, तुम माफ करना, हमारे बीच से नहीं जा सकते।
They were afraid if something happens.
वो डरे हुए थे, अगर कुछ हो गया
So we'll not allow them even in our borders.
तो यहां तक कि अपनी सीमाओं पे भी हम इनको अनुमति नहीं देंगे।
And Israel was told, don't look at their portions.
और इज़राइल से कहा गया, कि इनके हिस्सों को मत देखना
and don't fall in love with their portions.
और इनके हिस्सों के साथ प्रेम संबंध में मत पड़ जाना।
Your portion lays beyond Jordan.
और तुम्हारा जो हिस्सा है वो यर्दन के परे पाया जाता है।
That's where your promises are.
या वो है वो जगह जहाँ पे तुम्हारे वायदे हैं।
So just walk quietly from amongst them.
तो चुपचाप से उनके बीच से होके निकल जाओ और ध्यान रखना,
And mind you, the believers who had promise,
विश्वासी जिनके पास वायदा था,
the last group they had to face before the promise was these borderlines.
जो अंतिम झुंड जिनका इनको सामना करना था इससे पहले कि वो वायदे की भूमि में पार करके जाए, ये थे वो लोग
Who were their so called brothers.
जो कि उनको कहलाने वाले भाई थे।
They had to face them
उनका सामना करना पड़ा उन्हें
and leave them and go.
और उनको छोड़ के जाना था पड़ा।
Yet they created some problems.
फिर भी उन्होंने कुछ समस्याएँ खड़ी करी।
Like they called Balaam, you know,
जैसे आप जानते हैं उन्होंने बालाम को बुलाया
refused a passage.
और एक मार्ग को इनकार कर दिया।
Follow that with me, brother.
मेरे साथ चलने की कोशिश करें भाई,
But they had to go with them
लेकिन उनको उनके साथ चलना पड़ा
to find a way amongst them.
ताकि उनके बीच से एक मार्ग मिल जाए।
Don't say anything, but you be concentrated on your goals.
कुछ मत कहना, लेकिन अपने लक्ष्यों पे केंद्रित रहना।
That's what the prophet said.
यही नबी ने कहा।
My God.
ओ मेरे खुदावंद,
He said, that's the last, that's the last people
उन्होंने कहा ये थे वो अंतिम लोग
which they had to face.
जिसका सामना उन्हें करना पड़ा।
Their so-called brothers
उन्हें कहलाने वाले उनके भाई जो कि बॉर्डर लाइन थे, जो कभी अंदर प्रवेश नहीं कर पाए।
who were borderlines, who could never enter. Follow that spirit today.
उस आत्मा को आज अनुकरण करके देखें।
Under the sixth trumpet, when these 200 million uh, evil spirits were loosed,
छठी तुरही के नीचे जब ये 20 करोड़ दुष्ट आत्माएँ छोड़ी गई, वे क्या थी?
what were they? The prophet said they never entered the land.
नबी बताए वे कभी भी भूमि में प्रवेश नहीं किए।
They never entered the land. They wanted to.
वो भूमि में प्रवेश करना चाहते थे लेकिन कभी कर नहीं पाए।
It was that spirit that went in Hitler and Eichmann.
और ये थी वो आत्माएँ जो कि हिटलर और आइकमैन में घुस गई।
He said, now it's put in the ecclesiastical churches.
और नबी ने कहा अब ये धार्मिक चल गिरजों में, संस्थागत गिरजों में पहुँच गई हैं
And they're heading up in a union.
और वे बढ़ रही हैं आगे एक यूनियन में।
Why are they making a union?
वो एक संघ क्यों बना रहे हैं?
To stop those who are going for the promise.
ताकि उनके लिए रोका बने, रुकावट बने जो कि वायदे की भूमि में जा रहे हैं, ताकि उनकी सभाओं को रोक दें, ताकि उनका प्रचार रोक दें, ताकि एक बहिष्कार लाएँ।
To stop their meetings. To stop that preaching. To bring a boycott. But we know the message, brother.
लेकिन मेरे भाइयों, हम संदेश को जानते हैं, जब वो बहिष्कार लेके आए,
When they brought the boycott, God did a miracle.
खुदावंद ने एक आश्चर्य कर्म किया,
Opened the Jordan for them.
उनके लिए यर्दन को खोल दिया और वो भूमि में प्रवेश कर गए।
And they entered the land under a Joshua commission.
एक यहोशू की सेवकाई में होते हुए, क्या वचन को आप समझ रहे हैं?
Are you understanding the word? They wanted to curse them.
वो उनको श्राप देना चाहते थे,
But then when Balaam came and he stood on the top of Pisgah,
लेकिन जब बालाम आया और जब वो पिसगा की चोटी पे खड़ा हुआ,
the God put that word in his mouth.
खुदा ने उसके मुँह में वचन को डाला।
God is not a man
खुदा मनुष्य नहीं है कि वो झूठ बोले
that he should lie and forget his words.
और अपने शब्दों को भूल जाए।
What I have blessed,
जिसको मैंने बरकत दी है, मैंने बरकत दी है।
I have blessed. His blessings are everlasting,
उसकी बरकतें युगान युग की है और सही माने में अनंत है।
eternal, in fact. What I have blessed, I have blessed.
जिसको मैंने बरकत दे दी, बरकत दे दी।
You mean these people who are the Jacobites, they didn't have their backward parts?
आपका कहने का मतलब ये जो याकूब के बच्चे थे, क्या इनके कुछ पिछले हिस्से नहीं थे?
Did they not have their backward parts?
क्या उनके कुछ पिछले गंदे हिस्से नहीं थे?
And Balak wanted to show those backward parts.
और बालाक जो था वो इन गलत हिस्सों को दिखाना चाहता था।
And that's the problem with the borderline.
और यही समस्या है बॉर्डर लाइन वालों के साथ।
He never understood grace.
वो कभी भी गॉड ब्लेस you brother वो कभी अनुग्रह नहीं समझा।
He never understood the value of atonement.
वो कभी भी प्रायश्चित के मूल्य को नहीं समझा।
The prophet said they had a brazen serpent.
नबी ने कहा, उनके पास उनके पास पीतल का सांप था, उनके पास पिटी हुई चट्टान थी, उनके पास एक मारा हुआ मेमना था, उनके पास कुर्बानी थी।
They had a smitten rock. They had a slain lamb. They had a sacrifice. Can you say amen?
क्या आमीन कह सकते हैं आप?
Because they had that, God was not looking at their backward parts.
क्योंकि इनके पास यह था, खुदावंद उनके गलत हिस्सों को नहीं देख रहा था।
लेकिन हम तो देख पाते हैं, हमारा तो सिर भी गर्म हो जाता है। देख देख के इतना देख लेते हैं कि हमारा सिर गर्म हो जाता है, ज्वालामुखी की तरह फटने लगता है। खुदा को क्यों नहीं दिखाई दे रहा?
सच बात है ब्रदर,
My precious brother,
मेरे बहुमूल्य भाई,
don't be a Balak.
बालाक ना बने,
अब ये कहना कह ही सकता हूं, how can I do it?
लेकिन मैं कैसे कर सकता हूं?
You see, it's a character of a borderline believer.
आप देखिए, ये एक बॉर्डर लाइन विश्वासी का एक कैरेक्टर है।
खुद तो वायदे में जा नहीं पाए, खुद तो उन्हें वायदा मिल नहीं पाया।
हाँ जी,
उनके बाप एसाव ने जिसके पास वायदा था और ठुकरा दिया।
सच है,
समझ में आ रही है आपके?
यस।
अब जिनके पास है और जिस ब्लेसिंग में होता है वो अपनी भूमि को कब्जे में करने जा रहे हैं, उनके आगे रोड़ा लगाते हैं, कोशिशें हैं। लेकिन एक चीज बता दूं, ये कितनी भी कोशिश कर ले, the real true believers are still going on,
जो वास्तविक सच्चे विश्वासी है वो फिर भी आगे बढ़ते जा रहे हैं,
because the race is not going to won that day.
क्योंकि जो जी जो रेस है वो उस दिन जीती नहीं जाएगी।
Race was won on that day when Jacob said, give me that birthright.
race उस दिन जीती गई जब याकूब ने कहा मुझे ये पहलौठे का हक दे दे।
Esau said, given.
ऐसा उन्हें कहा, दे दिया।
He lost and he won.
वो हार गया और वो जीत गया।
I hope you're understanding it.
मैं आशा करता हूं कि आप समझ पा रहे हैं।
Something like today,
कुछ ऐसी बात जैसे आज है,
तुम्हारे पास वो टेप है,
Oh God.
तुम्हारे पास वो मैसेज की किताब है, दोगे? अरे लो यार, मेरे यहाँ तो ऐसी पड़ी हुई है,
Oh brother.
लो ये किताब, लो ये tape, लो ये करणपाल भाई के द्वारा छपी किताबें तो मिट्टी खा रही हैं, ले तुम पढ़ो यार, हमारे तो पढ़ी हैं बस ऐसे ही, थोड़ा सा हमें पैसा दे जाओ यार, घर में कई दिनों से खाना नहीं खाया, खाना खा लेंगे।
God bless you. Oh brother, my God. My God.
ऊपर से कोई देखने वाला है और देख के कहता है बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, मैं यहां कमरे में हूं और मैं सब साफ साफ देख रहा हूं कि तुम कर क्या रहे हो मिस्टर सो एंड सो या मिसेस सो एंड सो।
सच है ब्रदर, बिल्कुल सच है ब्रदर।
क्या करेंगे ये किताबें, धूल खा रही हैं। क्या करेंगे ये टेप्स, धूल खा रहे हैं। क्या करेंगी ये बातें, पढ़ी हैं बस, बाइबल पढ़ लेते हैं, दुआ कर लेते हैं। अब सालों साल हो गया, मेरा तो अब मौका ही नहीं लग पाया कि भाई मैं आ उसमें बड़ी खुशी थी, मैंने किताबें बट रही थी, मैंने किताब ले ली, अब तो घर में ही पड़ी है, ऐसी ही पड़ी है। चलो भैया मुझे मिल सकती है, अरे ले जाओ यार, किसी और को भी दे देना। <laughs> वैसे मेरी शेल्फ काफी भरी हुई है। ऊपर से खुदावंद ने कहा बिल्कुल ठीक, बहुत बढ़िया, मुझे समझ में आ रहा है तुम हो क्या चीज, और जो तुम आज कर रहे हो, एक ने किया, एक दूसरे भाई ने उसको डांटा, कहा ब्रदर क्या कर रहे हैं? मैं क्या कर रहा हूं, मैंने उसको चर्च से निकाला था। बोले कुछ नहीं चाहिए मैसेज और ये तमाम चीजें, ले जाओ इसको यहां से, मुझे अपना घर साफ करना है। सुन रहे हैं? कुछ ही दिनों के बाद खबर आई, दिल का दौरा, सुई रुक गई, फिनिश्ड, गए।
Oh God.
यूं मौत आती है और यूं लेके चली जाती है, जो कीमत नहीं समझते।
ओ सच है।
समझ मारी आपके? आज के याकूब से कहो, सोना लोगे या टेप लोगे? तुम्हें अगर एक टेप मिल जाए और एक सोने से भरा कमरा मिल जाए, तुम्हें क्या चाहिए?
टेप चाहिए, टेप चाहिए ब्रदर।
एक थोड़े दो तीन घंटे की आवाज, अरे यार उससे क्या कुछ होता है?
ब्रदर उसी में जीवन है, उसी में जीवन है।
ऐसा वो सोचेगा। पहली बात तो अंग्रेजी में है, हिंदी में होती तो बात थी, समझ में आई आपके? और उसके ऊपर से भाई आशीष बकते रहते हैं, सुनो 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 सुनो, कह दिया सुन लिया। अगर कोई पूछेगा कहते हैं हाँ सुना था सुना था, ताकि हम कहने वाले बन जाएं कि हमने भी सुना है, लेकिन दिल में कुछ नहीं। बीमारी है। इस तरह से एसाव ने अपने हक को ठुकराया, हेच निगाह से देखा।
किताबें ही तो हैं, मेन चीज तो बाइबल है। बचपन से तो हमारा दिल एक ही बात कहता है, बाइबल पढ़ो। और ये किताबें ठीक है चर्च में बंटती हैं, हमारे पास भी हैं। अब किसी भाई ने जरूरतमंद ने कहा, मैंने कहा ब्रदर लो ले जाओ। जो याकूब होगा कहेगा भैया मैं नहीं दे पाऊंगा,
सच है।
मेरे पास बस अपनी कॉपी है, लेकिन हाँ आपको एड्रेस बता सकता हूं, आप वहां से ले सकते हैं। मारी आपके ये मैसेज मजाक नहीं है।
आमीन। बिल्कुल सच है ब्रदर।
बैठिए। Slowly, gradually, I'm coming to some points.
धीरे धीरे मैं कुछ पॉइंट्स पे आ रहा हूं
And I think you can understand.
और मैं सोचता हूं कि आप समझ सकते हैं।
Now, Brother Branham is coming to a point.
अब भाई ब्रैनम एक बात पे पहुंच रहे हैं।
I'm just bypassing many things
मैं कई चीजों को लांग के जा रहा हूं
to come to this and show you something.
ताकि इस बात पे आऊं और आपको कुछ चीजें दिखाऊं।
Whenever there is a revival,
जब कभी एक बेदारी होती है,
it always produces twins.
वो हमेशा बेदारी जुड़वों को लेके आती है।
That's a rude remark, but it's true.
ये एक बहुत ही कटु बात है, लेकिन ये बिल्कुल सत्य है।
You see, the child and children being born,
आप देखिए, बच्चे जो पैदा हुए, एक प्रसवता की पीड़ा, ये कुछ और नहीं लेकिन ये एक बेदारी है।
a birth pain is nothing but a revival. And whenever a revival comes, these two kinds come.
और जब कभी एक बेदारी आती है, ये दो किस्में आती हैं।
Every revival, without any exception,
हर एक बेदारी बिना किसी एक्सेप्शन के ये इन दो किस्मों को लाती है।
brings these two kinds. Which particular revival do you have in your mind, Brother Branham, जिस पे आज हम बात करेंगे, which is something very important to see.
भाई ब्रैनम, आपके दिमाग में कौन सी बेदारी है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, जिसको हम आज देखेंगे?
May God give you an eye of grace to understand certain things.
काश खुदा मुझे और आपका अनुग्रह प्रदान करे ताकि हम कुछ खास बातों को समझ सके।
Never get, never part from these books and tapes.
कभी भी इन किताबों से और इन टेपों से दूरी ना बनाए,
Never get parted from these meetings.
इन सभाओं से कभी दूर ना हो।
They are your lifeline.
ये आपकी जीवन रेखा है,
They're keeping you spiritually alive.
ये आपको आत्मिक रीति से जीवित रख रही हैं।
Never get rid of that.
इससे कभी पीछा मत छुड़ाना।
Never go for some Esau slop.
कभी भी किसी एसाव की चिकनी चुपड़ी चीज पे मत चले जाना।
Never go for a meal ticket.
कभी गॉड ब्लेस you brother, कभी भी एक दो, दो वक्त के खाने पे ना, ना चले जाना।
The prophet said these lines.
नबी ने इन बातों को बोला है,
For one time meal,
एक समय के भोजन के लिए
he sold his birthright.
उसने अपने पहलौठे के हक को बेच दिया।
Sometimes for some money,
कभी कभी कुछ पैसे के लिए,
sometimes for some fame,
कभी कभी कुछ फेम के लिए,
sometimes for a boyfriend,
कभी कभी कुछ बॉयफ्रेंड के लिए,
sometimes for a girlfriend.
कभी कभी गर्लफ्रेंड के लिए।
A man can sell his meetings.
एक आदमी जो है वो अपने मीटिंग को दांव पे लगा देता है,
He can sell his connection with God.
अपने खुदा के साथ जो उसका कनेक्शन है उसको दांव पे लगा देता है।
But that shows what he is.
लेकिन यह दर्शाता कि वो वास्तविकता में है क्या।
The Bible says, later he sought for repentance,
Bible बताती है बाद में उसने बहुत खोजा अवसर पश्चाताप का,
but he never found it.
लेकिन उसको पश्चाताप कभी मिला नहीं।
ये मत सोचना कि भाई आशीष अगर दोबारा बपतिस्मे के लिए कह देते हैं तो काम हो गया।
नो ब्रदर,
मैं आज ये पॉइंट क्लियर करना चाहता हूं। पानी का बपतिस्मा फिर भी कुछ नहीं है मेरे भाई। ये तो महज एक वो तरीका है कि आपने एक मन फिराव दिखाया अपने आंसुओं के द्वारा कि हमने कहा ठीक है ब्रदर, जो शायद पुराने बपतिस्मे का कोई रोल नहीं रहा, और ऐसा हुआ भी है। नबी के टाइम पे भी एक आध ऐसा किस्सा है। तभी हमने कहा उसकी आठ ओट लेके कि आप दोबारा बैप्टिज्म लें, लेकिन ब्रदर दोबारा भी ले लें चाहे तिबारा ले लें, जब तक पवित्र आत्मा प्रभु ना दें, बात तो बनी नहीं,
बिल्कुल सच बात है ब्रदर।
फायदा कुछ नहीं है। बपतिस्मे तक चेहरा लटका हुआ बना लेते हैं, बपतिस्मे के बाद वो अंदर की प्रवृत्तियां फिर से निकल के आना शुरू हो जाती हैं। तो क्या बपतिस्मा एक ढोंग था? क्या बपतिस्मा एक ढोंग था? या अंदर कुछ फायदों को लेने के लिए कि चर्च का मैं बना रहा हूं, आपने बपतिस्मा लिया? मैंने आपसे बोला, इतने प्रचार के बावजूद एसाव याकूब नहीं बनेगा, याकूब एसाव नहीं बनेगा। वो दो प्रवृत्तियां हैं brother. Let me go little further.
थोड़ा आगे बढ़ता हूं।
Whenever there is a revival,
जब कभी कोई बेदारी होती है,
Delhi Church included,
इसमें दिल्ली कलीसिया भी शामिल है,
it always produces twins.
यह हमेशा पैदा करती है जुड़वों को।
That's a rude remark.
यह एक बहुत ही कटु बात है।
दो किस्म के लोग पैदा होते हैं एक बेदारी में।
But it's true.
लेकिन ये सत्य है।
When there was a birth out of from Isaac and Rebekah, it produced twins.
जब इसाक और रिबका के मार्फत पैदाइश हुई तो उन्होंने, उसने पैदा किया जुड़वों को।
When the world was created,
जब संसार पैदा हुआ, सृष्टि हुई, जब संसार की सृष्टि हुई, उसने पैदा किया जुड़वों को,
it produced, it produced twins. Two trees.
दो वृक्षों को।
And when Cain and Abel were born,
और जब कैन और हाबिल पैदा हुए तो ये भी दो पैदा हुए।
it produced two. When Ishmael and Isaac was born,
जब इश्माइल और इसाक पैदा हुए, ये दो को पैदा किया।
it produced two. And when Esau and Jacob was born, it produced two.
और जब एसाव और याकूब पैदा हुए, इन्होंने दो को पैदा किया।
One of them natural,
उनमें से एक शारीरिक, प्राकृतिक, एक पृथ्वी का था
one of them of the earth, the other one supernatural.
और दूसरा अलौकिक। ओ God.
And one looked at the natural, intellectual,
और एक जो था, जो कि जो कि प्राकृतिक था, वो बहुत ही इंटेलेक्चुअल समझदार दिखता था,
समझदार चीजों पे जाता था.
समझदार चीजों पे जाता था,
The other one walked by the Spirit.
और दूसरा आत्मा के चलाए चलता था।
It's always been that way.
यह हमेशा ऐसा ही रहा है।
These are two kinds that every revival brings forth.
यह है वो किस्में जो कि हर एक बेदारी पैदा करती है।
Follow that church.
इसका अनुकरण करे कलीसिया।
When the Lutheran church came forth,
जब लूथरन कलीसिया आई,
let's take Pentecost first.
आइए पहले हम पेंटिकॉस्ट को लेते हैं,
Because he's slowly coming to the revival of this day.
क्योंकि वो धीमे धीमे आज के दिन की बेदारी पे आ रहे हैं।
That's where I'm going to show you certain things today.
और यह वो जगह जहां पे मैं आपको कुछ खास चीजें दिखाऊंगा।
May God give you an eye grace to understand the word for this hour.
काश खुदा ने आपको और मुझे अनुग्रह प्रदान करे ताकि हम आज के घड़ी के वचन को समझ पाएं।
Like to sit with this prophet under these teachings.
और बहुत अच्छा लगता है नबी के साथ इन शिक्षाओं में बैठना।
Let's take Pentecost first.
आइए पेंटिकॉस्ट को पहले लेते हैं।
He's talking about the day of Pentecost.
वो बात कर रही थी पेंटिकॉस्ट के दिन की।
Look at the Pentecostal birth.
आइए पेंटिकॉस्टल पैदाइश को देखें।
It brought forth a great, powerful revival
वो लेके आया एक बहुत ही शक्तिशाली बेदारी को,
that swept the known world, Pentecost.
और जिसने उस जाने हुए संसार में पेंटिकॉस्ट को उसने स्वीप कर दिया।
It wasn't long after Pentecost
और पेंटिकॉस्ट के बाद बहुत देर नहीं गुजरा जब तक कि पौलुस ने भी कहा
till even Paul said that there would be men rise up among them
कि उनके बीच में आदमी खड़े होंगे
with perverse things
जिनके पास बिगड़ी हुई चीजें होंगी
and would turn the people away from God.
और खुदा से वो लोगों को मोड़ देंगे।
कुछ लोग लीडर्स बन जाएंगे, कुछ लोग कुछ लोगों के बीच में लीडर्स बन जाएंगे और लीडर्स बनने के बाद अपनी कुछ बातें समझाएंगे।
लीडर,
ये नहीं कहेंगे ब्रदर पौलुस की सुनो,
हाँ जी,
Follow that spirit.
इस आत्मा का अनुकरण करें।
That men rise up among them with perverse things and would turn the people away from God.
उनके बीच में आदमी खड़े होंगे बिगड़ी हुई चीज़ों के साथ और खुदा से लोगों को मुख को मोड़ देंगे।
And that's just exactly what they done.
और यही सटीकतापूर्ण उन्होंने किया।
It produces two.
ये दो को पैदा करती है।
What did the Alpha Messenger say?
Alpha messenger ने क्या कहा?
After my departing, grievous wolves will come.
मेरे जाने के बाद फाड़ खाने वाले भेड़िए आएँगे।
Did they come?
क्या वो आए?
Did they rend the church?
क्या उन्होंने कलीसिया में फाड़ लाए?
Did it happen in Ephesus?
क्या इफिसुस में हुआ ऐसे?
Do we know the church ages, brother? Come on.
क्या हम कलीसिया कालों को जानते हैं मेरे भाई? कमान
What about this last day?
इन इस अंतिम दिन के बारे में क्या?
What would the Omega Messenger say?
Omega संदेशवाहक क्या कहेगा?
After my going in 1965, ravenous wolves will come
मेरे जाने के बाद उन्नीस सौ पैंसठ में फाड़ खाने वाले हुंडार भेड़िया आ जाएँगे,
who will try to turn the church and tear it.
जो कि कलीसिया को फाड़ करके फाड़ने की कोशिश करेंगे, फाड़ देंगे।
But you know, Paul called some elders.
लेकिन पौलुस ने कुछ प्राचीनों को बुलाया।
He said, with lot of burden I've called you.
उसने कहा, बड़े बोझ के साथ मैंने तुम्हें बुलाया है।
Oversee the flock of God over which God has kept you overseers.
और जिस, और खुदा ने जब जिस जगह पे, जिस कलीसिया के लिए तुम्हें ओवरसी करने के लिए ओवरसीयर रखा है, उसकी देखरेख करो।
Be careful of these ravenous wolves
इन फाड़ खाने वाले भेड़ियों का तुमसे बहुत सतर्क रहना,
who will come after the messenger is gone.
जो कि संदेश वाक्य जाने के बाद आएगा।
They are self-proclaimed messengers amongst themselves
अपने बीच में वो खुद कहलाने वाले वो संदेशवाहक बन जाते हैं।
with new kinds of revelations.
नए नए किस्म के मुकाशफों के साथ।
Did it happen in Alpha Age?
क्या अल्फ़ा युग में हुआ?
Did they have Gnosticism?
क्या उनके बीच में नॉस्टिसिज्म था?
Did they follow Judah's letters?
क्या उन्होंने यहूदा इस्करियोती की चिट्ठियों का अनुकरण किया?
Were they carnal people?
क्या वहाँ पे शारीरिक लोग थे?
Did Peter say, there are spots in your feast?
क्या पतरस ने कहा, ये तुम्हारे पर, पर्वों में धब्बे हैं,
There are clouds without water.
ये ऐसे बादल हैं बेपानी के।
Did Judah talk about them?
क्या यहूदा ने इनके बारे में बोला?
Did Paul talk about them?
क्या पौलुस ने इनके बारे में बोला?
Did Paul say in the last days, like Jannes and Jambres, men of reprobate mind,
क्या पौलुस ने कहा अंतिम दिनों में जैसे यन्नेस और यम्ब्रेस बिगड़े में मन के साथ लोग
concerning the truth,
और सत्य के बारे में
turning the grace of God into lasciviousness?
और खुदा के अनुग्रह को लुच्ची बातों में बदलते हैं।
Did it happen in the first Exodus?
क्या यह पहले निकासी में हुआ?
Did it happen in the second Exodus?
क्या दूसरी निकासी में हुआ?
Come on, church, you know the message.
कमान कलीसिया आप संदेश जानते हैं।
And that's what's happening right now.
और यही ठीक चीज़ अब चल रही है। यही चीज़ अब चल रही है।
After event 965, new theories,
उन्नीस सौ पैंसठ में उनके जाने के बाद नई नई थ्योरीज आ गई, नए नए मुकाशफे।
new revelations, slowly and gradually trying to sideline the prophet,
धीमे धीमे नबी को एक तरफ़ साइडलाइन कर दिया।
sideline what actually the prophet said,
जो वास्तविकता में नबी ने कहा था, उसको साइडलाइन कर दिया और अपने अनुवादों को लेके आ गए और अपने आप कहलाने वाले अगुए बन गए।
and try to bring their own interpretations. Self-proclaimed leaders. Did the Bible say it'll happen?
क्या बाइबल ने बताया ऐसा होगा?
And it was happening then, and it's happening now.
और, और ये तब हो रहा था और ये अब भी हो रहा है।
But the true elect ones, they held on to the epistles of Paul.
लेकिन जो सच्चे चुने हुए थे, वो God bless you my brother, वो पौलुस की पत्रियों को पकड़े रहे।
One such man was John.
उनमें से एक ऐसा शख्स था जिसका नाम यूहन्ना था।
He had gathered all the epistles of Paul
उसने पौलुस की तमाम चिट्ठियों को, पत्रियों को इकट्ठा किया
and wanted to write a New Testament.
और लिखना चाहता था नए अहदनामे को।
God took this man to the Isle of Patmos and gave him the book of Revelations.
खुदा ने इस आदमी को लिया पतमस नाम टापू पे और उसको प्रकाशित वाक्य की किताब दे दी।
God dealt with that man.
खुदा ने उसकी सुधि ली।
Though he was more senior than Paul,
यद्यपि वो पौलुस से बहुत ज्यादा वरिष्ठ था,
he was more aged,
वो ज्यादा उम्र रसीदा था,
but he was taking those epistles which Paul wrote in those prison houses
लेकिन वो उन पत्री को ले जा रहा है जिसको कि पौलुस ने उन बंदी गृहों में लिखा,
and was trying to compile it.
और वो समय निकाल रहा था कि ताकि उनको कंपाइल करे।
God knew this.
खुदा इसको जानते थे,
How old or how young, no matter.
चाहे बड़े हो, बुजुर्ग हो, चाहे जवान हो, इससे मतलब नहीं,
You recognize your messenger.
लेकिन आप अपने संदेशवाहक को पहचान ले।
And that's the one God dealt with
और यह वो शख्स जिसके साथ खुदा ने सुधि ली और उसको पतमस नाम टापू पे ले गए।
and took him to the Isle of Patmos. They are the ones who are preparing for miracles.
यह है वो लोग जो कि तैयार हो रहे हैं आश्चर्य कर्म के लिए। आमीन।
Listen, brother, there's a spirit जो मौत लाती है, and there's a spirit that brings life.
सुनिए मेरे भाई, एक आत्मा है, बिल्कुल सच है, और एक ऐसी आत्मा है जो जीवन लाती है।
हॉस्पिटल में एक मर रहा है, एक आया, देखो ब्रदर आना जाना तो लगा रहता है, एक दिन आने का एक दिन जाने का, है या नहीं? बैठिए। आए जाने वाले बाबू। मैं फर्रुखाबाद गया एक दिन, तो कालिंदी को वो एक्सप्रेस जो थी उसमें बैठे थे, तो ये आया अंधे सूरदास, आए जाने वाले बाबू एक पैसा देना बाबू, सुन रहे हैं आप? तेरी जेब रहे ना खाली, एक पैसा देना बाबू। तो ऐसे जाने वाले बाबू, देखो जाना आना लगा रहता है। देखो कैसे नबी के जीवन में हुआ, सिस्टर होप गई, ये गया वो गया, ऐसे करके एक एटीट्यूड ये है जो शांतियां देता है, यानी तैयारी देता है लॉस के लिए। तैयार हो जाओ, प्रिपेयर फॉर द लॉस।
तैयार हो जाओ लॉस के लिए।
एक दूसरी आत्मा है। क्या बोला आपने, लॉस? ब्रदर आप क्या जानते नहीं कि अभी भी कुछ हो सकता है?
Yes sir, even now.
आप क्या इनके मरने का वेट कर रहे हैं? क्या आपको मालूम है नबी के केस में कितने मरने वाले मरीज थे, मरते मरते बच गए।
God bless you brother, God bless you.
एक आत्मा चढ़ी है अंदर जो रुलवाने वाली है, जो ऐसी तैयारियां दिलवाती है धीमे धीमे, कोई नहीं होता है ऐसा। समझ मारी है? और एक दूसरा कहता है, ब्रदर मुझे मालूम है सब कुछ संभव है,
Amen.
ये तो लास्ट स्टेज है कैंसर की। किसने कहा आपसे कि लास्ट स्टेज है कैंसर की? कोई लास्ट स्टेज नहीं होती। सिस्टर मार्जी मॉर्गन को उठाइए, डॉक्टर Dyer की बेटी को देखिए, उनका तो पेट खोला और बंद कर दिया, लेकिन वो बहन ठीक हो गई।
Yes, brother. God bless you, brother. Yes, yes, yes.
अगले उसको नॉर्मल स्टूल्स पास हुए।
Amen, amen. Amen.
ये बातें कौन बोलेगा जो सातवें दूत की आवाज की फ्रीक्वेंसी में है?
Amen, amen. Amen.
फ्रीक्वेंसियां फर्क हैं। मैं कहूंगा सावधान हो जाओ दोस्त, और इससे पहले कि प्रॉब्लम्स आए तुम्हारे पास और अपनी फ्रीक्वेंसी बदल लो।
बिल्कुल सच है।
मारी आपके क्या अय्यूब के साथ ऐसा नहीं हुआ? देखो ये बातें हुई वो हुई। जिस दिन सचमुच में हो गया भैया उस दिन भी ऐसी बातें रख लो। फ्यूनरल पे ऐसी बातें बोलते हैं, या शायद कुछ दिन एक ऐसा भी दिन आए कि फ्यूनरल हो ही नहीं।
Bless you, brother. God bless you. I believe that. I believe that, brother.
You see, जब क्विकनिंग पावर अंदर हो, जिला उठने वाली सामर्थ, वो नैन की विधवा का मरा हुआ मरा रह नहीं सका।
Amen.
क्या खुदावंद ऐसे काम करेंगे?
Amen, amen.
मैंने सुना था, अब मैं देखता हूं।
Amen.
खुदावंद सब कुछ करने में समर्थ है।
Amen, amen, amen. I believe that, brother. I believe it.
<laughs> क्या आसमान से घर टपकते हैं?
टपक
आसमान से रोटी आती है?
आती है।
आती है। पहले निर्गमन में तो आई थी, दूसरे में भी कुछ लोगों को मिला, आज भी होगा।
Yes. Amen. I believe it, brother.
You see, इस किस्म का एटीट्यूड एक दूसरी आत्मा है, जिसके लिए कहा गया कि दस के पास एक दूसरी आत्मा थी और दो के पास एक फर्क आत्मा थी।
Nothing but the truth. Amen, amen. Amen.
That different spirit is the Holy Spirit.
और ये फर्क आत्मा ही पवित्र आत्मा है। Amen.
लेकिन फ्रीक्वेंसी में तो आओ।
बात ये है।
ये टेप एक मैग्नेट है, जितना रगड़ोगे मैग्नेटाइज होते जाओगे, और मैग्नेटाइज होते होते फिर वही शब्द जुबान पे चढ़ जाएंगे।
God bless you, brother. Oh, सच है। God bless you, brother.
फिर सोते सोते तुम भी कहीं नहीं कहने लगो तकिए पे, only believe, all things are possible.
All things are possible. सो रहे हैं लेकिन मुंह से यही निकल रहा है. You're living in that atmosphere.
हम उस एटमॉस्फेयर में वो रह रहे हैं।
You see? But what happened?
लेकिन क्या हुआ?
What's happening here?
यहाँ पर क्या हो रहा है?
See our sister uh, Shanti Das.
हमारी बहन सिस्टर शांति दास को देखें।
She's a living testimony.
वो एक जीवित गवाही है।
She had a problem in her palate,
उनके तालू में एक समस्या थी।
and doctors were thinking of cancer. Is that right?
और क्या डॉक्टर कैंसर के बारे में सोच रहे थे बहन?
And that they declared it like that.
उन्होंने इसका बोल भी दिया खुले रूप में।
But prayer was made, and God heard the cry,
लेकिन प्रार्थना की गई और खुदावंद ने पुकार को सुना और आज वो बहन यहाँ पर हैं।
and today she's here. It's gone, finished.
वो चला गया, खत्म हो गया।
Our God is more than able.
हमारे खुदावंद योग्य से बढ़ करके हैं।
And every Jacob will say amen.
हर एक याकूब आमीन कहेगा।
Getting it, brother?
क्या बात समझ में आ रही है मेरे भाई?
This is where the believer is.
ये वो जगह है जहाँ विश्वासी है।
That's where we need to come to.
ये वो जगह है जहाँ पर हमें आना चाहिए।
And every revival brings these two kinds.
और हर एक बेदारी ये दो किस्मों को लेके आती है।
आज भी होंगी कहीं ना कहीं घूम रही है रहते साथ साथ हैं ये बात पक्की है रहना साथ साथ है कुछ समय तक ऑफ कोर्स आगे चलते हैं Let's read. What did Paul say?
पौलुस ने क्या कहा?
There would be men rise up among them.
कि उनके बीच में आदमी खड़े होंगे।
What about today?
आज के बारे में क्या?
With all these perverse doctrines.
इन तमाम बिगड़ी हुई शिक्षाओं के साथ
Isn't that what that's what happened?
क्या यही चीज़ नहीं हो रही आज भी?
Perverse things.
बिगड़ी हुई चीज़ें।
बिगड़ते बिगड़ते अब यहां पहुंच गए. I don't completely agree with what the prophet said about 70 weeks.
सत्तर सप्ताह के बारे में जो नबी ने कहा, मैं संपूर्णतया से उनके साथ समर्थन नहीं रखता।
अरे आप हैं कौन? I believe in the prophet.
हाँ, मैं नबी पे विश्वास करता हूँ।
I believe in the prophet, but you see, I don't agree with him on certain things.
मैं नबी पे तो विश्वास करता हूँ, लेकिन उनकी कुछ खास बातों के साथ मैं एग्रीमेंट में नहीं हूँ।
Then who are you?
तो फिर आप हैं कौन?
Would you like to follow the old denominational way?
क्या आप पुराने डिनोमिनेशन तरीके में चलना चाहेंगे?
Okay, see, for example, there's a lot of confusion, three and a half years or seven years.
आप देखिए कितना ज़्यादा कंफ्यूजन है, साढ़े तीन साल और सात साल को लेकर के।
That's why I don't preach these things.
इसलिए मैं इन बातों को प्रचार ही नहीं करता।
You know why?
आप जानते क्यों?
Because I'm also confused.
क्योंकि मैं भी कंफ्यूज हूँ।
When there's no confusion,
जब कोई कंफ्यूजन ना हो,
when there is no confusion, जबकि कोई कंफ्यूजन है नहीं,
जब कोई कंफ्यूजन ना हो, जबकि कोई कंफ्यूजन है नहीं,
it's very, very clear.
ये बड़ा स्पष्ट है
Three and a half years are just left.
कि केवल साढ़े तीन साल ही बचे हैं।
He made it very, very clear.
नबी ने इसको बिल्कुल स्पष्ट किया,
But why can't Esau get clear?
लेकिन ऐसा स्पष्ट क्यों नहीं हो पा रहा?
You're getting the point?
क्या बात समझ में आ रही है?
And he can never get clear.
और वो कभी स्पष्ट हो भी नहीं सकता।
सच है brother,
It's not in him.
ये चीज़ उसमें है ही नहीं।
Every revival brings twins.
हर एक बेदारी जुड़वा लेके आती है।
He's talking about that first revival that started at Pentecost.
वो बातचीत कर रहे हैं उस पहली बेदारी की जो ईद पेंतेकोस्त दिन चालू हुई।
It brought two kinds.
वो दो किस्मों को लेके आई
And the other one
और जो दूसरी है
was men who would speak perverse things.
वो ऐसे पुरुष हैं जो कि बिगड़ी बातों को बोलते हैं।
When the Lutheran Church was born,
जब लूथरन कलीसिया पैदा हुई,
now he's talking about another revival.
अब वो बात कर रहे हैं एक और बेदारी के समय की।
Martin Luther brought forth a spiritual revival.
Martin Luther लेके आया एक आत्मिक बेदारी को।
Wasn't very long
बहुत लंबा समय नहीं बीता
till here come Esau,
कि यहाँ पर आ गया एसाऊ,
right behind him,
ठीक उसके पीछे,
and organized it down.
और उसको संस्थागत कर दिया
And it produced two.
और दो पैदा हो गए।
You get it?
क्या बात समझ आ रही है?
Then after that come the Methodist.
और उसके बाद आए Methodist,
John Wesley, a spiritual revival.
John Wesley एक आत्मिक बेदारी,
And after that come the organization, organize it down.
और उसके बाद क्या हुआ? संस्थागत गिरजे आए और उन्होंने उसको संस्थागत कर दिया
And it produced two.
और उससे भी दो पैदा हुए।
Now listen, slowly and gradually he's coming to his day, our day.
आप देखिए नबी धीमे धीमे आप हमारे दिनों में आ रहे हैं।
And after that come Pentecost, a revival.
और उसके बाद आई, आया पेंटिकॉस्ट, एक बेदारी,
And now they have organized it.
और अब उन्होंने उसको संस्थागत कर लिया
And now they settle down to organization.
और अब वो संस्थागत में होकर के वो फंस गए हैं
And it produces two.
और वो भी दो को पैदा करते हैं।
वाह, जहाँ से हमें अब एक लकीर दिख रही है जिसको अब मैं आपको दिखाऊँगा।
आमीन।
1906, when the Holy Ghost fell at Azusa Street,
उन्नीस सौ छह जब पवित्र आत्मा गिरा अजूसा स्ट्रीट पे,
that's where the Pentecostal revival began.
यह वो जगह जहाँ से पेंटिकॉस्टल बेदारी चालू हुई, लेकिन कुछ सालों के पश्चात
But few years later, they formed the Assemblies of God.
उन्होंने बना लिया assemblies of God,
Then they made oneness, two-ness, and all these various sections.
और फिर उन्होंने इतने सारे खंड कर दिए, वननेस टूनेस, और वे संस्थागत हो गए।
And they became organized. And now the prophet is saying, this is 960.
और अब नबी कह रहे हैं ये उन्नीस सौ साठ है, वो संस्थागत हो गए।
They have organized. Who?
कौन?
The one that came first.
वो जो पहले आया था। God bless you.
That was the Esau.
वो था एसाव,
But behind these lines,
लेकिन इन पंक्तियों के पीछे
there's another generation.
एक और पीढ़ी है,
There's a little brother coming.
एक छोटा भाई है जो आ रहा है, उसका नाम याकूब है।
His name is Jacob.
He's not figuring out between 1906 to 1946.
उन्नीस सौ छह से उन्नीस सौ छियालीस तक वो दिखता नहीं है।
That's the generation that sold out.
यह है वो पीढ़ी जो कि बिक चुकी है।
They have sold out.
उन्होंने बेच दिया है।
They cannot go further with it.
वो उसके साथ आगे चल नहीं सकते।
But now there's another brother who came later,
लेकिन अब एक और भाई है जो कि बाद में आया,
but he wants that birthright.
लेकिन उसे ये पहलौठे का हक चाहिए।
What Brother Branham said, El Shaddai.
भाई ब्रैनम ने एल शदाई वाले संदेश में क्या कहा?
That was the Pentecostal age when El Shaddai came with his breast.
यह था पेंटिकॉस्टल युग, जब एल शदाई आए अपने स्तनों के साथ।
But the question is, who will draw from these breasts?
लेकिन सवाल यह है, कौन इन स्तनों से पिएगा?
And the Pentecostals rejected it.
और पेंटिकॉस्टल ने उसको तिरस्कृत किया।
But there's a generation coming
लेकिन एक पीढ़ी है जो कि आ रही है,
who will draw from the breast, who will draw from those promises.
जो कि उन स्तनों से पिएगी, जो उन वादों से लेगी।
A generation, they'll see a rapture.
एक ऐसी पीढ़ी जो कि रैप्चर को देखेगी।
Can you say amen?
क्या आप आमीन कह सकते हैं? आमीन, आमीन।
Jacob is saying, now follow it.
याकूब कह रहा है, अब इसका अनुकरण करे,
I'll give you the meal,
मैं तुझे भोजन दे दूंगा,
but pass on that birthright to me.
लेकिन उस पहलौठे के हक को मुझे पास ऑन कर दे।
I know you had the revival first.
मैं जानता हूं पहली बेदारी तुम्हें मिली,
You came in the revival first.
बेदारी में तुम पहले थे जो आए थे, मैं बाद में आया,
I came later on. But I always had my eye on that.
लेकिन मेरी आंख हमेशा उस पहलौठे के हक पे लगी हुई थी।
Since the womb, I have been fighting for it.
कोख से मैं इसके लिए लड़ता आया हूं।
Now pass me that birthright.
आप मुझे उस पहलौठे के हक को पास ऑन कर दे।
What happened with the Pentecostals?
Pentecostal के साथ क्या हुआ?
They sold out.
वो बिक गए, उन्होंने बेच दिया, वो संस्थागत बन गए।
They became organized. And for such a people, the Jacobites, the Jacobites of the last day, God sent Malachi 4
और ऐसे लोगों के लिए जो याकूबी लोग हैं, अंतिम दिन के याकूबी लोग, खुदा ने मलाकी चार को भेजा
to turn the hearts of the children
ताकि पुत्रों के मन को फेर दे
back to the faith of the fathers.
पितरों के विश्वास के ऊपर।
Can you catch the message?
क्या संदेश को आप पकड़ पा रहे हैं?
There are some real spiritual ones
आज कुछ आत्मिक वास्तविक हैं इस अंतिम पीढ़ी में
in this last generation who can't see anything else
जो गॉड ब्लेस you, जो कुछ और देखते ही नहीं,
but can only see that birthright.
लेकिन केवल उस पहलौठे के हक को देख सकते हैं।
That Jacob group said, hand it over.
उस याकूब ने कहा, इसको, उसको सौंप दे,
And one brother handed it over to the next one.
और एक भाई ने दूसरे भाई को सौंप दिया।
Pentecost handed it over.
Pentecostal ने सौंप दिया।
But then between the sixth and the seventh trumpet, when the mighty angel came down,
लेकिन छठी और सातवीं तुरही के बीच में जब महान शक्तिशाली दूत नीचे उतर के आया, पृथ्वी के ऊपर एक याकूब था पृथ्वी पर एक शख्स था, एक मलाकी चार था,
there was a Jacob on earth There was a man on earth. There was a Malachi 4 who had seen the vision of angels,
जिसने दूतों के दर्शन को देखा,
who had seen the house of God, who had his name changed, who had a vision of angels.
जिसने खुदा के घराने को देखा, जिसका नाम बदल गया, जिसके पास दूतों का दर्शन था।
He now has a family.
अब उसके पास एक परिवार है, उसके बारह बेटे हैं,
He has 12 sons who's come from his spiritual loins
जो कि उसकी आत्मिक सुल्फ से निकले हैं।
in these last days.
इन अंतिम दिनों में एक इज़राइल अंतिम दिनों का।
And Israel of the last days.
God bless you my brother. Oh my.
Can you catch it, Jacobites?
क्या याकूबी लोग आप किसको पकड़ पा रहे हैं?
The real Jacobs of the last days.
वास्तविक याकूब अंतिम दिनों के।
उनके मनहूस चेहरे सूजे हुए नहीं हैं।
सच है,
The minute they hear birthright,
जिस क्षण वो सुनते हैं पहलौठे का हक, कुछ उनके साथ होने लगता है।
something happens to them. They love it more than anything.
उनको किसी भी चीज से ज्यादा वो पसंद है।
If they have to speak in tongues or no tongues or whatever it is, they are ready for it.
अगर उन्हें गैर जुबान बोलना पड़े या गैर जुबान ना बोलना पड़े या कुछ भी हो, वो उसके लिए तैयार हैं।
But I want my blessed old Holy Ghost.
लेकिन मुझे मुबारक अपना वो पुराना पवित्र आत्मा चाहिए, मुझे वो आनंद चाहिए,
I need that joy. I need an anointing.
मुझे अभिषेक चाहिए।
That's what he always savors.
इसी के लिए वो हमेशा वो उसकी भूख है।
I will tell you, he was a cheater to begin with.
मैं आपको बताना चाहता हूं, शुरुआत में तो वो एक धोखेबाज था,
He was a liar to begin with.
शुरुआत में तो वो एक झूठा था।
शुरू में ऐसा लगा कि धोखा दे दे के वो बाप से आशीषें ले रहा है। शुरू में लगा ऐसा कि वो धोखा दे दे के आशीषें ले रहा है। एक्चुअली बाद में आशीषें खुदा ने कहा इसी की थी।
Amen. God bless you, my brother.
समझ में आई आपके?
Amen.
Finally he got the blessing.
आखिरकार उसको बरकतें मिल गई।
वो केवल रिलीजियस बने रह गए,
हाँ जी,
सेवाओं में लगे रहे। बाप ने कहा एक हिरन का गोश्त बना के ला, आज मैं तुझे आशीष दूंगा। समझ में आई आपके? तो वो अपने सफेद घोड़े पे सवार
हाँ,
हिरन के शिकार पे तीर और कमान के साथ निकल गए। समझ रहे मेरी भाषा को?
God bless you brother. Yes brother.
लेकिन जब तक घोड़ा लौटा,
हाँ जी,
घर से बरकतें जा चुकी थीं।
यस सर,
अब बाप से कहते हैं क्या कोई और बरकत नहीं बची? उनने कहा सब तो मैं दे चुका हूं, चलो मन बनाया अपना, कुछ दे देता हूं, लेकिन जो मैंने देना था वो तो मैं सात गर्जनों में बोल चुका।
वो तो दे चुका। Oh God bless you.
वो तो मैं जाकूब को दे चुका.
Amen.
And the prophet said, the minute he received that blessing,
और नबी ने कहा, जिस मिनट उसने उन बरकतों को प्राप्त किया, अलहदगी आ गई।
the separation came. Now he could not stay with Esau.
अब वो एसाव के साथ रह नहीं पाया।
He can never stay with Esau.
वो एसाव के साथ कभी रह नहीं सकता।
They can't see face to face
वे एक दूसरे का मुँह नहीं देख सकते,
because God brings that separation.
क्योंकि खुदावंद ही इस अलहदगी को लाते हैं।
What happened when the seals opened?
क्या हुआ जब मोहरें खुली?
What happened when seven thunders uttered their voices?
क्या हुआ जब सात गजों ने अपने शब्दों को दिया?
When those seven sp- spirits, when those seven springs, the rainbow of God, Elohim becoming flesh,
जब वो सात आत्माएँ, जब वो सात सोते, खुदा का मेघधनुष, Elohim शरीर बनते हुए
coming with a message of grace.
और वो अनुग्रह के संदेश के साथ आए।
When that time come, Pentecostals weren't there.
जब वो समय आया, Pentecostal उस समय वहाँ मौजूद नहीं थे, वो उसको छोड़ के चले गए।
They left him. He became the seed.
वो बन गए बीज और वो बन गए भूसी।
And they became the shuck. They became the rejectors.
वे बन गए तिरस, तिरस, तिरस्कार करने वाले
And they were become the one who conquered.
और वे वो बन गए जो कि गलबा प्राप्त करने वाले थे।
Are you understanding, brother?
क्या समझ पा रहे मेरे भाई?
For a long time, they kept on questioning the light.
लंबे समय तक वो बड़े लंबे समय तक सवाल करते रहे रोशनी को लेकर के।
रोशनी तो आई लेकिन ऐसे बातें क्यों बोलते हैं?
हाँ जी, बात ये है।
समझ में आ रही है आपके? काफी देर तक तो उन्हें रोशनी समझ में नहीं आई।
हाँ जी,
फिर उसके बाद कुछ कुछ अपने आप को समझाया, तब तक एक बादल आ गया।
हाँ जी,
फिर जब तक बादल से टर्म्स में आ पाए तो मैसेज इतना लंबा रूप बदल गया कि वो वहां चल ही नहीं पाए।
सच बात है ब्रदर।
That's the Jacob group and that's the Esau group
यह है याकूब वाला झुंड और वो है वो एसाव वाला झुंड अंतिम दिनों में।
in the last days. Now I want to show you this Jacob group
अब मैं आपको दिखाना चाहता हूं, ये जो याकूब वाला झुंड है, ये था वो
was the one who saw the ladder,
जिसने गॉड ब्लेस you, ये था याकूब वाला झुंड जिसने उस सीढ़ी को देखा,
who laid their head against a rock.
जिसने अपने सर्प के को एक तकिया वाले, एक चट्टान वाले तकिए पे रखा।
Our prophet lay his chest against a rock,
हमारे नबी ने अपनी छाती एक चट्टान पे टेकी और वहां पे लिखा था उकाब,
and it was written eagle. And he said, and he said, there's a message coming forth.
और उसने कहा एक संदेश आ रहा है,
But that generation was not ready.
लेकिन वो वाली पीढ़ी, गॉड ब्लेस you, वो वाली पीढ़ी तैयार नहीं थी।
They had sold out.
वो उन्होंने तो बेच दिया था।
Right in this message, he's talking to one man.
ठीक इस संदेश में वो एक आदमी से बात कर रहे हैं,
His name is Morris Cerullo.
उसका नाम है मॉरिस सेरुलो।
How many heard that name?
कितनों ने उस नाम को सुना है?
A worldwide evangelist.
एक विश्वव्यापी एक सुसमाचार फैलाने वाला।
But what's happening in this message?
But what's happening in this message?
क्या हो रहा है संदेश में?
He's correcting that man.
वो उस आदमी को सुधार रहे हैं।
Because Brother Morris said, Jew is Antichrist.
Morris भाई ने कहा, यहूदी जो है मसीह विरोधी हैं।
And the prophet said, Morris, what are you saying?
और नबी ने कहा, Morris, आप क्या कह रहे हैं?
Jew Antichrist and you yourself are a Jew?
यहूदी मसीह विरोधी और तुम खुद एक यहूदी हो?
He said, Jew is not Antichrist.
उन्होंने कहा, यहूदी मसीह विरोधी नहीं है।
Antichrist is so close that he'll deceive the elected.
मसीह विरोधी इतना करीब है कि अगर हो सके तो चुनों को भरमा दे।
That's Rome.
ये रोम है।
But Morris said, I never saw it like that.
भाई मॉरिस ने कहा, मैंने कभी ऐसा देखा नहीं था।
But did they stay with him?
Sorry लेकिन क्या वो उसके साथ बने रहे?
But did they stay with him? What about the Lindsays?
Lindsay के बारे में क्या?
What about the other ones?
दूसरों के बारे में क्या?
Few uh, months back, I showed you no videos.
कुछ महीनों पहले मैंने आपको वीडियोस में दिखाया, जो उसके साथ बैठे और बैंक्वेट्स में भेजे, उनके संदेशों को सुना, लेकिन उनके साथ क्या हुआ?
Who sat with him, sat in the banquets, heard his messages. But what happened to them? In Jack Moore Church, he's saying, I see the field plenty green.
Jack Moger church में वो कह रहे हैं, मैं खेत को हरा भरा देखता हूँ,
It's just begun blooming now.
अभी तो खिलना ही शुरू हुआ है,
Because that generation had rejected.
क्योंकि उस पीढ़ी ने तिरस्कार कर दिया था।
I want to preach rapture. You want a healing meeting.
मैं तो रैप्चर का प्रचार करना चाहता हूं, तुम्हें चाहिए चंगारी की सब सेवा।
You're not in conditions to receive that.
तुम उस हालतों में नहीं हो कि उसको प्राप्त करो।
And so he mentions it in a banquet meeting.
तो उन्होंने एक बैंक्वेट की सभा में इसका उल्लेख दिया
And he started talking about the shout voice and the trump.
और उन्होंने बातचीत करना शुरू लल, बल्कि उन्हें बातचीत करना शुरू किया ललकार प्रधान दूत के शब्द और खुदा की तुरई के बारे में।
He started talking about the angelic visitation.
उन्होंने दूत की मुलाकात के बारे में बातचीत करना शुरू किया।
He started talking about the gate to heaven.
उन्होंने बातचीत करना शुरू किया उस फाटक की जो कि स्वर्ग की ओर है।
He started talking about another body.
उन्होंने बातचीत करना शुरू किया एक और देखी,
A mansion made without hands,
एक ऐसा महल जो बिना हाथों के बना है जिसमें वो गए थे और भली रिपोर्ट लेके आए।
which he went in and brought back a good report. But who was it all for?
लेकिन ये सब था किसके लिए?
Not for a generation of his house.
लेकिन एसाव की पीढ़ी के लिए नहीं था ये,
Not for a nominal church member.
नामधारी गिरजा वाली लोगों के लिए नहीं था, लेकिन एक आत्मिक कलीसिया थी जिसके लिए था ये।
But it was a spiritual church. It was for a Jacob in the last days.
ये एक याकूब के लिए था। अंतिम दिनों में, ओ मेरे खुदाबंद, एक याकूब अंतिम दिन में
Oh God. A Jacob in the last days whose names are changed.
जिनके नाम बदल गए,
They are inheritors of the promise.
वो मिरासी हैं उस वायदे के।
I want to show you
मैं आपको दिखाना चाहता हूं,
whenever revival breaks anywhere,
जब कहीं पे भी एक बेदारी आती है
two attitudes are born.
तो एटीट्यूड्स पैदा होते हैं,
One pro revival, one anti revival.
एक बेदा, बेदारी के साथ और एक बेदारी के विरोध में।
Further down, he says, Esau didn't last very long with Jacob.
आगे वो कहते हैं, एसाव याकूब के साथ लंबे समय तक चल नहीं पाया।
As soon as Jacob obtained the birthright,
ठीक जैसे ही याकूब ने उस पहलौठे के हक को प्राप्त किया, खुदा का धन्यवाद हो,
praise God, it called for separation.
ये लेके आ गया एक अलैदगी को।
Is he preaching
ये क्या बोल रहे हैं इसको?
960.
उन्नीस सौ साठ में।
He's a prophet, brother.
वो एक नबी है मेरे भाई।
He's prophesying.
वो नबूवत कर रहे हैं।
Three years later, when that blessing came, when the book came down, when the title deed came, which God brought in Genesis, be fruitful and multiply and replenish the earth.
तीन साल के बाद जब वो बरकत आई, जब पुस्तक नीचे आई, जब दस्तावेज़ आया, जो खुदा लेके आए थे उत्पत्ति में, फूलो, फलो और पृथ्वी में को अपने कब्जे में भर low.
When he brought that title deed, when he brought that blessing, who could get that?
जब वो दस्तावेज़ लेके आए, जब वो बरकत को लेके आए, किसको मिल पाया ये?
It was not for an Esau.
वो ये एक एसाव के लिए नहीं था,
It was meant for a Jacob.
ये एक याकूब के लिए था।
Jacob, God had a lot of things to do with the seals book.
याकूब याकूब के साथ बहुत कुछ था, उसको बहुत कुछ करना था इस मोरो किताब के साथ।
He can see lot in the seals because his life is tied to those books, that book.
मोरो में बहुत कुछ देख सकता है। God bless you. क्योंकि उसका जीवन उस किताब के साथ बना है।
His life is tied to those mysteries.
उसका जीवन बना है उन भेदों के साथ।
Can you say amen, brother?
क्या आमीन कह सकते हैं मेरे भाई?
But Esau, worldly accomplishments,
लेकिन ऐसा हो, उसको संसारिक उपलब्धियाँ चाहिए, संसारिक चीज़ें, शारीरिक, बिल्कुल आत्मिक नहीं।
worldly things, carnal, not spiritual. आप वचन की बात कर रहे थे, बीच में एक पॉइंट आया, तुम्हारी शर्ट बहुत अच्छी लग रही है। आप मैसेज सुन रहे हैं या शर्ट देख रहे हैं?
बात यह है,
सुने आप, मैं आपको एक एसाव के बीच बीच के नुक्के बता रहा हूं।
सच है।
शर्ट बड़ी अच्छी पहनी थी उन्होंने, चश्मा बहुत अच्छा लगा रखा था, आज बाल उनके बहुत अच्छे थे, नहीं थोड़े लंबे थे, नहीं थोड़े छोटे थे, समझ आपके, थोड़े पतले थे, थोड़े मोटे थे, थोड़ा पेट बाहर था, नहीं थोड़ा पेट अंदर था। इसका नाम है एसाव।
हाँ जी।
मिस्टर या मिस, मिसेस जो भी लगा लीजिए। ये संदेश नहीं सुनते, ये केवल शक्लें देखते हैं, इन्हें केवल शक्लें दिखाई देती हैं, इन्हें मैसेज नहीं दिखाई देता। निखर शारीरिक। ऐसा अगर कहे भैया ले जाओ किताबें, सही तो कर रहा है, किताबें उसके लिए थी भी नहीं। एक चीज का ध्यान रखना, एक बात मैं आप बोलूंगा, जिसके लिए किताब होगी उसके पास पहुंच जाएगी।
Amen. Amen, brother.
किताब भी अपना रास्ता नापती है,
Amen, amen.
जिसके लिए है उसके यहां पहुंच जाती है।
Amen.
जो दिल से चाहता है इन मैसेजेस को, उसके यहां पहुंच जाती है, और दिल से जो नहीं पहचानता उसके यहां से चली भी जाती है।
Yes, sir. Amen. बिल्कुल सच है।
मारी है।
Amen.
एक शादी के लिए, एक पार्टी के लिए, एक उपलब्धि के लिए, कुछ पैसे के लिए एसाव बेच सकता है। यह एसाव का चरित्र। आपकी समझ में आ रही है? एसाव अलग बैठा है और उसके पास एक आया कहने के लिए, ठीक है तुम इस मैसेज को मान रहे हो, <laughs> मैं देख रहा तुम्हारे घर की छत गिर रही है। उन्हें हाँ गिर तो रही है थोड़ी सी, क्या तुम्हारे चर्च वालों को कोई तुम्हारी चिंता नहीं है कि तुम्हारे वैसे आते कौन है? वो ब्रदर सो एंड सो। क्या तुमने कहा नहीं कि ब्रदर कभी चर्च से कहिए मेरी मदद करें और ये छत मेरी ठीक करवा दें, बरसात में यहां से पानी टपकता है, है नहीं? बोले यार ठीक है रहे हो, इतने साल हो गए बपतिस्मा लिए, लेकिन चर्च में से किसी ने ऐसी बात बोली नहीं। बोले कोई बात नहीं, चिंता मत करो, मैं हूं, तुम्हारा ये काम अगले हफ्ते हो जाएगा। फोन लगाया, हाँ भाई ठेकेदार ये एड्रेस लिखो। तब दूसरा कहता है, हम्म, उनके पास केवल शब्द हैं, मैसेज है, इनके काम देखो ना, काम ये हैं मसीह, ये हैं मसीह। वो सिर्फ ढोंग रचते हैं। नबी ने पढ़ा नहीं, अभी पढ़ा नहीं मैं आपके सामने। वैसे खुदा का धन्यवाद हो, इस कलीसिया के द्वारा बहुतों की मदद हुई और आज भी होती है। समझ मारी आपके? जब कोई प्रॉब्लम सामने लाई जाती है उस पर एक्शन लिया जाता है। प्रभु का नाम मुबारक हो।
आमीन।
लेकिन हाँ, साथ में आत्मा भी परखी जाती है। नबी ने कहा हिंदुस्तान की आत्मा ये, उसे एक ऐसा प्रधानमंत्री चाहिए जो उससे एक दिन भी काम ना कराए और हमेशा खाने को देता रहे। पढ़िए मैसेज। इसे ये लाइनें अच्छी नहीं लगती मैसेज की, क्योंकि यहां खुद छिपते हैं। भैया मेरा ठेला लगवा दो, लगवा दिया, ठेला लगते ही गायब, अब चर्च में दिखाई नहीं दे रहे ठेलेदार।
हाँ जी।
सच मारी है। मैंने ब्रदर ये काम शुरू किया है, ब्रदर आते मेरे पास ही हैं, ब्रदर थोड़ी एक दुआ कर दीजिए काम शुरू करने से पहले। जैसे वेस्ट्री में एक पुजारी बैठा है, समझ मारी है, जाओ उसके पास, बस हाथ में अगरबत्ती नहीं है, बस यही फर्क है, काम सारे वही हैं। एक मिठाई का डब्बा ब्रदर, अगर धूप ला सकें तो वो भी ले आएंगे साथ में, ये लो मिठाई और धूप, वही सारी बातें। क्या महात्मा समझते नहीं?
खैर, कई बहुत अच्छे भी हैं, इसमें बहुत अच्छी बातें भी हैं। ब्रदर, ये मैंने नया काम शुरू किया है, मैं इसमें लगा रहा हूँ पैसे और ये है वो है, ब्रदर प्लीज़। मैं देखता हूँ कई, और आज वो चर्च में बरकरार हैं। गॉड रियली ब्लेस you. मैं ऐसे काम को कभी बुरा नहीं कहूँगा। जो काम ना करे वो खाने भी ना पाए। गॉड ब्लेस सच पीपल।
ऐसे लोगों को बड़ी बरकत दें।
लेकिन कुछ ऐसे भी हैं, दुआ करवा के गायब हो गए। आपसे दुआ करवाई थी ना ब्रदर काम के लिए। अब ब्रदर देखिए, काम तो संडे के दिन भी होता ही है। रेडी जब तक संडे के दिन लगी, वो हमारे कहने वाले हैं संडे के दिन दिखाई नहीं दिए तुम्हारे मुर्गे और तुम्हारे गाजर मूली चाट पकौड़ी जो भी आप बेचते हैं या मोमो, संडे को भी लाया करो। और एक्चुअली देखो, संडे सबकी छुट्टी होती है, उस दिन भीड़ तुम्हें दुगनी मिलेगी, सेल ज्यादा होगी जो हफ्ते भर नहीं होती। शैतान यही समझाएगा, वो संडे के दिन होगी। तो ईसाव कहता है आमीन, ईसाव कहता है आमीन। और चर्च में कहा जाता है किताब टेप, क्या हो गया किताब टेप, सुन लेंगे, सुन लेंगे। एक काम करूंगा, जब ठेले पे सब्जी बेच रहा हूंगा उसी टाइम ऑनलाइन लगा लूंगा, साथ साथ प्रचारक चल रहा होगा और साथ साथ मेरी सब्जी भी चल रही होगी। क्या फायदा है, गोविंदपुरी की सड़कों पे बेचो या दिल्ली के क्या कहीं पे भी बेचो, साथ में सब्जी भी बिक रही है। हाँ जी कितना हुआ सर, इतना, और साथ में मैसेज भी चल रहा है, मैं मैसेज भी सुन रहा हूं। किसे धोखा दे रहे हो? क्या कभी उस अभिषेक को प्राप्त कर पाओगे जो चर्च में है? किसे धोखा दे रहे हो? मन फिराओ। और तब भी ऐसी मुसरिफ जैसी दशा हो जाती है कि सुअर की फलियों पे आ जाते हो। तब कोई आके कहता है सुनो संदेश अब भाई विलियम ब्रैनहम का तुम
भाई विलियम ब्रैनम। Amen, amen.
दिन भर तुम बातें अपनी मिलाते हो। क्या प्यारा गाना था,
Yes, brother.
सब करते हो। सुनो संदेश भाई विलियम ब्रैनहम का तुम, शायद जिंदगी में कुछ फायदा हो जाए।
Amen.
आज घरों में पैसा है लेकिन बेटी काबू में नहीं है। घरों में पैसा है, लड़का काबू में नहीं है, लड़के पे कोई काबू है नहीं। हर थोड़ी देर बेटा कहता है पापा लाओ, इधर से पैसा आता है उधर से निकल जाता है। ऐसे पैदा किए खजूर के पेड़ खड़े किए अपने घर में जो केवल चूसते हैं, चूसने वाले पेड़ जो देते नहीं और ना कभी देंगे, जो चूसते ही रहेंगे। यह भी एक किस्म का श्राप है।
जब पैसा तो आए, लेकिन बच्चों में जीवन ना आए। अरब की संपत्ति ली, बेटा बन गया पागल, फ़ायदा किसका हुआ? है? बाप से कहना मैं जहर पी के मर रहा हूँ, अभी लिख मेरे नाम कर। बाप बोलना नहीं चाहता क्योंकि ये सब घट रहा है बाहर दुनिया में, मैं जानता हूँ मेरे पास सबकी रिपोर्ट है। बाप मर रहा है पचहत्तर साल का, मैक्स में उसका ऑपरेशन होने वाला है और वो मर भी सकता है। पापा ये will sign कर जाओ पहले। अरे यार बाप का इलाज कराओ या विल दिखाओगे पहले? ये will pay sign कर जाओ। ये पापा देखो आप जानते भी हो कुछ भी हो जैसा भी आप, लेकिन ये देखो ये पैसे जो है ना, वरना वो ले जाएँगी या वो ले जाएगा। ये है हाल ग्रेटर कैलाश का, ये हाल इस पूरे इलाके का। यहाँ डूब के उतर चुकी है संसार।
बिल्कुल सच है ब्रदर.
क्या आप चाहेंगे कि आपका घर ऐसा बने?
नो सर.
मैं आज बस बहुत हुआ, बहुत तो खैर क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि हमने कुछ सिर्फ सुर्खियां ही छुई हैं। आप घर जाके इस मैसेज को सुनिएगा, तब आपको समझ में आएगा ये क्या सेवन थंडर्स करते रहते हैं। प्रकाशित दस। और देखो एक भाई ने तो कह भी दिया कि इसमें कोई खास चेहरा नहीं है, ये आप लोगों ने बनाया है। बहुत जोर देते हैं क्लाउड क्लाउड क्लाउड। क्या है क्लाउड में? समझ में आया? तो याकूब ने ये क्लाउड की पिक्चर मुझे दे दो, ले जाओ। ये क्लाउड की पिक्चर अपने घर में क्यों टांगते हैं? ऐसे दूसरे को सामने क्या बताएँगे? अरे सब कुछ बताएँगे। लोग क्या आप, आप क्या केवल तस्वीरों वाले हैं? भाई जब तस्वीरें खुदा ने पैदा करी तो क्या उन तस्वीरों को ना देखें? <laughs> प्यारे भाई, आत्मा में भटको नहीं, आत्मा में भटको नहीं, लौटो इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। मैं कहां कहां कहीं कहीं बोल रहा हूं
God bless you brother.
और मैं आपसे इतना ही बोलूंगा, आज ये जांचो घर जाके, मैं हूं कौन,
बिल्कुल सच है ब्रदर.
कौन सी आत्मा मुझे चलाए फिर रही आज। वो बच्चे का एडमिशन है भैया, वो तो क्रिश्चियन है, बन जाएगा क्रिश्चियन। अरे क्रिश्चियन ऐसे, और वो बैप्टिज्म भी ले लेगा वो। आप आपने जो करवाना करवा लो, बच्ची तैयार है, वो बेटा तैयार है आपके लिए, जो करवाना मैं बोल दूँगा उसको, उसको क्या वहां बैप्टिज्म लेना पड़ता है। मैं ऐसा फोन सुन चुका हूं, मैं ऐसा फ़ोन सुन चुका हूँ, इसलिए मैं जानता हूँ किन तबीयतों को लेके लोग चर्च आते हैं। याद रखना, एक आदमी को किसी हद तक बेवकूफ़ बना लो, खुदा को कभी बेवकूफ़ नहीं बना पाओगे।
सच है ब्रदर,
अंत में बेवकूफ़ तुम्हारा ही कटेगा। समझ में आ रही है भाई?
बिल्कुल सच है ब्रदर।
याद रखना इन बातों को। ये दो किस्म की आत्माएँ हैं जो आज चल रही हैं। But there's the last day Jacob
लेकिन एक अंतिम दिन का याकूब है
who will not settle for anything less.
जो किसी और किसी चीज के नीचे वो आएगा नहीं, वो आ, किसी और चीज के नीचे सेटल करेगा नहीं।
And I want to show you that stages.
और मैं आपको वो अवस्थाएँ दिखाना चाहता हूं।
Five minutes and I'm closing.
पांच मिनट में बंद कर रहा हूं।
The minute he separated from Esau,
जिस मिनट वो एसाव से अलहदा हुआ,
the minute 63 came
जिस मिनट तिरसठ आया
and that separation came, when Pentecostals separated, there came a separation between organized spirit and the Holy Spirit.
और ये अलहदगी आई, जब पेंटिकॉस्टल अलग हो गए, जब एक अलहदगी आ गई एक संस्थागत आत्मा और पवित्र आत्मा के बीच में, ये वो समय जब खुदावंद नीचे आ गए, वो सीढ़ी को दिखाने लगे,
That's where God came down. He started showing the ladder. He started showing the seven steps.
वो सात सीढ़ियां दिखाने लगे,
He started showing him standing up there.
वो दिखाने लगे कैसे वो ऊपर खड़े हैं, या ऊपर आ जा।
Come up hither. He started giving another message,
वो एक और संदेश देने लगे,
showing him the house,
उसको घर दिखाने लगे, उसको परिवार देने लगे।
giving him a family. The Bible, which was in heaven, now came in his 12 sons.
वो बाइबल जो स्वर्ग में थी अब उसके बारह बेटों में आ गई।
The Bible in heaven came on earth.
Bible जो स्वर्ग में थी वो पृथ्वी पर आ गई।
The Bible in heaven became his family.
Bible जो स्वर्ग में थी वो उसका परिवार बन गई।
They became the 12 signs of zodiac.
वो बन गए बारह राशिफल।
Can you say amen?
क्या आप आमीन कह सकते हैं?
Men became Bible on earth.
मनुष्य बाइबल में, मनुष्य पृथ्वी पर बाइबल बन गए।
And when they started on earth, they were living together.
और जब वो पृथ्वी पर चालू हुए, वो एक साथ रह रहे थे, उनकी समस्याएं अपनी थी, लेकिन बाद में
They had their problems. But later on, God was leading them step by step.
खुदा उनको पद ब पद लेके चल रहे थे।
And when he returned back to Bethel,
और जब वो वापस बेतेल लौट के आया और जब वो बन गया एल बेतेल,
and when it became El Bethel, you find something happening there, brother.
आप वहां पाएंगे कुछ हो रहा था।
He's having a visitation of angels.
उसके पास एक दूतीय मुलाकात हो रही है।
This Jacobite group in the last days
ये याकूबी झुंड अंतिम दिनों में
is ready for that, brother.
वो तैयार है उसके लिए।
If you're a genuine Jacob,
अब अगर आप एक वास्तविक याकूब हैं,
if you're a genuine Israel, there's a Peniel for everyone.
अगर आप एक वास्तविक इज़राइल हैं, हर एक शख्स के लिए एक पेनिएल है,
There's a struggle for everyone.
हर एक के लिए एक संघर्ष है।
That night a man came.
उस रात एक मनुष्य आया,
That man never came for Esau.
वो आदमी एसाव के लिए कभी नहीं आया,
That light never came for Esau.
वो रात कभी एसाव के लिए नहीं आई।
That light never came for Esau.
वो रोशनी कभी एसाव के लिए नहीं आई।
It came for a Jacob.
वो एक याकूब के लिए आई।
It came for a birth.
वो एक पैदाइश के लिए आई।
It came for a birthright.
वो एक पहलौठे के हक के लिए आई।
No matter what you are.
इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुम क्या हो।
But today your name is changed.
लेकिन आज तुम्हारा नाम बदल गया है।
You are a prince.
तुम एक राजकुमार हो।
You are a ruler.
तुम एक शासक हो।
You have authority.
तुम्हारे पास अधिकार है।
And this bride will not die.
और यह दुल्हन नहीं मरेगी।
She's going in a rapture.
वो रैप्चर में जा रही है।
Is that the message?
क्या यह है वो संदेश?
That angel, that supernatural, moving with the people.
वो दूत, वो अलौकिक लोगों के साथ साथ चला।
Follow the Jacobite group.
याकूबी झुंड को देखें, उनके पास आग का सतून था और उनके पास बादल था, उनके पास दूत की मुलाकात थी, उनके पास नबी था, उनके साथ खुदा बात करते थे।
They had a pillar of fire. They had a cloud. They had the angelic visitation. They had the prophet. They had God talking with them. Supernatural was in the camp.
अलौकिक छावनी में था और कभी उनको छोड़ा नहीं।
And it never left them. But there's our group.
लेकिन जो एसाव वाला झुंड है, उनके पास कुछ नहीं है।
They don't have nothing. They're only complaining.
वो केवल वो केवल कंप्लेन कर रहे हैं।
Don't join up with them.
उनके साथ मिलना मत, वहाँ मत जाना।
Don't go there. Let them not come here.
वो यहाँ ना आए और हम वहाँ ना जाएँ।
And we not go there. Finished.
खत्म।
That's the kind of nature Esau showed.
यह है स्वभाव जो कि एसाव ने दिखाया।
But let me tell you, brother, there's a genuine Jacob in the last days
लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ मेरे भाई, एक वास्तविक याकूब है अंतिम दिनों में, जिसके पास वायदा है,
who has the promise. Promise in the last days.
वायदा अंतिम दिनों में। आमीन।
That morning in Clifton's cafeteria, when the head of the Jacob group,
उस सुबह क्लिफ्टन्स कैफेटेरिया में उस याकूबी जो झुंड है, उसका जो मुखिया है उसके साथ
when he's speaking on grafting,
वो बातचीत कर रहा था रोपे जाने पर।
and when he was speaking a hard message,
और जब वो एक कठोर संदेश प्रचार कर रहा था,
the head of the Pentecostal denomination got up.
जो पेंटिकॉस्टल डिनोमिनेशन का जो मुखिया था खड़ा हुआ,
I don't think Brother Branham meant what he said.
आ, मैं नहीं सोचता भाई ब्रैनम का मतलब यह था जो वो बोल रहे थे, और कई और उसके साथ उठ गए
And many more walked up with him. And they said, We are going from this place.
और कहा हम इस जगह से जा रहे हैं।
But then God got a young boy.
लेकिन खुदावंद ने एक जवान लड़के को पकड़ा, उसका नाम था डैनी हेनरी, और उसने उससे मुलाकात की,
His name was Danny Henry. And he met him because thou hast chosen the narrow way.
क्योंकि तूने एक सकरा मार्ग चुना है,
This in itself is going to bring a victory,
ये अपने में लेके आएगी एक जीत, एक बहुत जबरदस्त जीत दैव्य प्रेम में।
a tremendous victory in love divine. It was connected to his third pole.
ये चुना था उसके तीसरे खिंचाव के साथ। God bless you brother.
I'll show you the difference between Esau and Jacob group.
मैं आपको फर्क दिखाता हूं या, या, याकूब और एसाव वाले झुंड के बीच में।
May God give me grace to read a few paragraphs before closing.
इससे पहले कि मैं बंद करूं, खुदा मुझे अनुग्रह दे कि मैं कुछ अनुच्छेद पढ़ूं,
And may God give you grace to understand it.
और काश खुदा ने आपको अनुग्रह प्रदान करता कि आप इसको समझ सकें।
Just one minute, please bear with me.
आ, एक मिनट रुक जाइए।
Amen.
आमीन,
Amen.
आमीन।
Now, have you ever seen this?
क्या आपने कभी ये देखा है?
You see, in our churches today, even in the groups where we have separated ourselves
आप देखिए हमारे गिरजों में, या तक कि अपने झुंडों में जहां पे हमने अपने आप को अलग किया है और संस्थाएं बनाई हैं और हमने ये सब कुछ देखा है,
and made organizations, and we've seen all of this, and you've seen a man
और आपने एक आदमी को देखा है
pick up a certain scripture.
जिसने एक खास आयत को लिया, और मेरे भाई,
And brother, that man can take that scripture
और वो आदमी उस वचन की आयत को ले सकता है
and make it live new.
और उसको एक नया नया रूप में जिला सकता है,
Make it live just exactly what it promised here in the Bible.
और जैसा ठीक वायदा में बाइबल में वायदा दिया गया उसको आज जिला के दिखा सकता है।
He can bring Bible in present tense.
वो बाइबल को वर्तमान काल में ला सकता है।
That's a man who can bring the Bible in present tense.
यह है वो मनुष्य जो कि बाइबल को वर्तमान काल में ला सकता है,
He can bring those pictures in present tense.
वो तस्वीरों को वर्तमान काल में ला सकता है।
But you know a problem?
लेकिन आप समस्या जानते हैं,
And the next man will see him do it.
और एक दूसरा आदमी उसको ये करता हुआ देखता है और वो आएगा आसपास और उसको करने की कोशिश करेगा और फेल हो जाएगा।
And he'll come around and try to do it and fail. I hope you're reading now.
मैं सोचता हूं कि आप पढ़ रहे हैं अब।
अच्छा ये यहां से लेते हैं, अच्छा ये इस तरह से प्रचार करते हैं, अच्छा इन्होंने यहां का पॉइंट लेगा तो बड़े प्यारा नोट करता है बैठ के, ये नोट करके बनाता है एक समय के लिए।
हाँ, इस प्रकार। हाँ जी,
समझ में आ रही है? ज्ञान उपार्जन करने वाले कुछ ऐसे हैं, और उसके बाद फिर अपने कुछ मसाले भर के अपना मैसेज का एक तमगा दे के उसको प्रचार करते हैं। ये मेरा मैसेज है। क्या भाई ब्रैनम के साथ हुआ?
बिल्कुल बिल्कुल।
The problem is, instead of accepting the gift, they were competing with the gift.
समस्या यह है, वरदान को ग्रहण करने की जगह वो वरदान के साथ ही कंपटीशन कर रहे हैं।
Instead of accepting God's provided way, they are fighting with the way.
होना तो यह चाहिए था कि खुदावंद के मुहैया किए हुए रास्ते को वो कबूल करते, वो उसके साथ झगड़ा कर रहे हैं।
He's talking to some Pentecostal people here.
वो बात कर रहे हैं कुछ पेंटिकॉस्टल लोगों से, वो फेल हो जाएगा।
He'll fail. Why?
क्यों?
The scripture is not inspired to him.
हाँ, वचन की आयत उसके लिए प्रेरणा रहित नहीं है।
He's only trying to impersonate.
वो केवल नकल करने की कोशिश कर रहा है,
He's trying to act like something.
वो किसी चीज की तरह बनने की कोशिश कर रहा है।
And the prophet said further down, as Jannes and Jambres withstood Moses.
जब और नबी आगे कह रहे ठीक जैसे यन्नेस और यम्ब्रेस उसने उन्होंने आकर के मूसा का सामना किया।
Yes, you know what? And I, I, I just can go on and on and show you certain things.
आप जानते हैं कि मैं आगे बढ़ के आपको कोई चीजें दिखा सकता हूं।
May just God give me grace.
काश खुदा मुझे अनुग्रह प्रदान।
This is that Esau group, brother,
यह है वो ऐसा वाला झुंड
which tries to keep up.
जो कोशिश करता है कि वो बना रहे साथ साथ।
तो उस लेवल तक बनने की कोशिश करता है, लेवल बनाने की कोशिश करेगा, कर नहीं पाएगा।
हाँ जी, हाँ जी,
I'm reading further down.
मैं आगे पढ़ रहा हूं नीचे।
Yes, just one minute. Just one minute, please. Yes. But Branham is quoting a very famous instance in the life of Lord Jesus Christ.
प्रभु यीशु मसीह के जीवन के एक बहुत ही प्रसिद्ध वाक्य को, नबी वाक्य को ले रहे हैं।
Even Jesus himself, he said,
यहाँ तक कि हमारे प्रभु यीशु मसीह ने भी कहा, हमारे,
Our Lord Jesus, yes, I do not what I want to do within myself.
मैं अपने आप कुछ नहीं कर सकता,
The Son can do nothing but what he sees the Father doing.
पुत्र कुछ नहीं कर सकता जब तक पिता को करते ना देख ले।
The words, he was Emmanuel himself.
वो वचन इमैनुअल थे स्वयं, वो खुदा थे पृथ्वी पर, यीशु मसीह थे।
He was God on earth. Jesus was. He was the flesh that God dwelt in.
ये थे वो, वो थे वो मांस शरीर जिसमें खुदावंद रहते थे।
He was the tent that God lived under.
ये था वो तंबू जिसमें खुदा रहते थे, जिसके नीचे।
I'm jumping further. And yet in his own flesh, he said,
और फिर भी अपने शरीर में होकर उन्होंने कहा,
He said, I do nothing until the Father shows me first.
वो कहते हैं कि मैं कुछ नहीं करता जब तक कि पहले पिता मुझे दिखा ना दें,
Inspired to him to do it.
और जब तक उनको यह प्रेरणा नहीं मिल जाती करने के लिए।
अब इसका एक उदाहरण दे रहे हैं, सुनना चाहेंगे उदाहरण?
आमीन।
Satan said, turn these stones into bread
शैतान ने कहा, इन पत्थरों को रोटी बना दे
and perform a miracle.
और एक आश्चर्य कर्म कर,
Let me see you do it.
मैं देखना चाहता हूं तुझे ये करता हुआ।
He said, it's written, man shall not live by bread alone.
उन्होंने कहा, लिखा है मनुष्य केवल रोटी से जिंदा नहीं रहेगा।
Oh my.
Oh my.
But when a crowd was hungry,
लेकिन जब एक भीड़ भूखी थी,
he picked up five biscuits and two little fish
उसने पाँच रोटी और दो मछलियों को लिया
and fed 5,000.
और पाँच हजार को खिला दिया।
वहाँ रोटी नहीं बनाई, यहाँ रोटी बनाई,
हाँ जी, गॉड ब्लेस you.
तो हर जगह नहीं रोटी बनाता।
हाँ जी, yes sir, God bless you.
Oh, hallelujah. You see what I mean?
Oh hallelujah. आप सो, मैं सोचता हूं कि आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं।
Don't try to impersonate.
नकल करने की कोशिश ना करें।
That's what's the matter with Pentecost today.
यही तो समस्या है पेंटिकॉस्टल के साथ आज,
That's what's the matter with the church today.
यही तो समस्या है कलीसिया के साथ आज।
There's too many trying to impersonate. They got the Holy Ghost.
कई नकल करने की कोशिश कर रहे हैं कि उनको पवित्र आत्मा मिल गया है,
There's too many trying to impersonate divine healing.
और कई जो है दैव चंगाई की नकल कर रहे हैं
There's too many trying to impersonate different things of the Lord.
और प्रभु की विभिन्न चीजों को लेकर वो नकल करने की कोशिश कर रहे हैं।
You can't do that.
आप ये नहीं कर सकते।
That things comes by election.
ये चीजें, जो तमाम चीजें हैं, ये केवल चुनाव के साथ ही आती हैं।
God calling,
खुदावंद का बुलाया जाना,
you are dropped from the mother's womb with that.
आप अपनी माँ की कोख से इस चीज के साथ बाहर आते हैं।
Gifts and callings are without repentance.
बुलाए जाना और वरदान बगैर तौबा के हैं।
Oh my, that's true.
oh my, ये सत्य है।
You can't make yourself something you are not.
आप अपने आप को जो आप हैं नहीं वो बना नहीं सकते,
But if God calls you,
लेकिन अगर खुदावंद आपको बुलाए,
be the most thankful person in the world.
संसार में सबसे शुक्रगुजार शख्स बने, क्योंकि उसने आपको बुलाया है,
Because He has called you, then it becomes real to you.
तब यह चीज आपके लिए हकीकी बनती है।
समझने की कोशिश करें नबी क्या कह रहे हैं।
Yes,
As I would speak, if I had time on the squirrels the other day about turned me around, जिसे मैं कुल हिल ही गया।
जैसे मैं बोलूंगा, अगर मेरे पास समय हो, गिलहरियों को लेकर के जो कि गुजरे दिनों में आई थी, sorry, जिससे मैं पूरा हिल गया, मैंने इसको पहले होता नहीं देखा और मैं इसको कर नहीं सकता था।
I never seen it before and I couldn't do it. Hattie sitting back there looking at me.
और सिस्टर हैटी वहां बैठकर मुझे देख रही थी, मैं नहीं कर सकता था इसको,
It couldn't have done it, but it was inspired,
लेकिन ये प्रेरणा से भरी बात थी।
quickened.
चिल्लाया गया,
The word was spoke and it was made so.
वचन बोला गया
Hallelujah.
और ये ऐसा हो गया। हालेलुया।
Everybody cannot do that.
हर एक कोई ये कर नहीं सकता,
Everybody cannot impersonate that gift.
हर एक कोई उस वरदान की नकल नहीं कर सकता।
It's an inspiration that came to a man.
ये एक प्रेरणा थी जो एक आदमी के पास आई,
It was a gift given to a man.
ये एक वरदान था जो कि एक आदमी को दिया गया।
How does it matter anyway, brother?
इससे क्या फर्क पड़ता है मेरे भाई,
When I am the beneficiary of that.
जब मैं उसका लाभार्थी हूं?
We are not fighting a gift.
हम एक वरदान से लड़ नहीं रहे,
We are not fighting to get a gift.
हम लड़ नहीं रहे कि एक वरदान प्राप्त कर लें,
But we are the beneficiaries
लेकिन हम लाभार्थी हैं उस वरदान के।
of that gift. Somebody said, Sunday you were preaching, everybody's a clone.
किसी ने कहा Sunday आप प्रचार कर रहे थे, हर एक कोई जो है वो हम शक्ल है, ठीक, आमीन, यीशु के समान,
Amen. Like Jesus. But the gifts are different.
लेकिन वरदान फर्क है।
The Bible says to everyone his measure.
Bible में लिखा, लिखा है कि हर एक को उसके माप के अनुसार दिया है।
Everybody is a Jesus.
हर एक कोई यीशु है, हर एक कोई वचन है, लेकिन जब वरदान बांटे गए,
Everybody is a word. But when the gifts were distributed, he gave some this, he gave some that, he gave some that.
उसने कुछ को ये दिया, कुछ को वो दिया, कुछ को वो दिया।
Now we are not fighting on Ephraim's territory.
अब हम एफ्राइम के क्षेत्र में जाके लड़ नहीं रहे,
We are not going to grow corn in that man's land.
हम अपने अनाज को उस जाके उस वाली भूमि में नहीं उगाएंगे,
But we are going to have friendship with that man.
लेकिन हम उस आदमी के साथ दोस्ती करेंगे।
You know what is a friend of a prophet?
आप जानते हैं नबी की दोस्त कौन है? नबी का दोस्त कौन है?
There's a lot of things that goes with a friend of a prophet.
बहुत सारी चीजें जो कि नबी के दोस्त के साथ होती हैं, आपको बहुत सारी चीजें मिलती हैं।
Oh, you get many, many things. And let me tell you today,
और मैं आपको आज बताना चाहता हूं,
sometimes that pull comes in handy,
कभी-कभी वो खिंचाव बड़ा ही काम आता है, खास तौर से इस घड़ी में।
especially now in this hour. You watch the third pull then.
तुम तीसरे खिंचाव को तब देखना।
It'll be for the bride.
ये दुल्हन के लिए होगा
It'll be to the total lost.
और ये हमेशा से बर्बाद होने वालों के लिए भी होगा, लेकिन ये दुल्हन और कलीसिया के लिए होगा, ये उनके लिए होगा।
But it'll be for the bride and the church. It'll be for them. This in itself is that will bring a tremendous victory in love divine.
ये अपने में वो चीज है जो कि एक बड़ी जीत लेके आएगी दिव्य प्रेम में।
You can't loot somebody's gift.
आप किसी के जाके वरदान को लूट नहीं सकते, कोई नहीं कर सकता इसको।
Nobody can do it, brother. That spirit will take you away somewhere else.
ये आत्मा वो कहीं और ले जाएगी।
Beware, I'm telling you and warning you, it's a spirit that's going on in these last days.
मैं आपको सतर्क करना चाहूं, सावधान हो जाए। ये वो आत्मा है जो कि इन अंतिम दिनों में चल रही है, लेकिन उस आत्मा से सतर्क हो जाएं, उन टेप्स के साथ बने रहें।
But beware of that spirit. Stay with those steps.
God bless you.
Stay with what the prophet said.
उन बातों के साथ बने रहे जो नबी कह रहे हैं,
And you will maintain your revival.
और आप अपनी बेदारी को बनाए रखेंगे।
जिनके लिए बेदारी नहीं है अपने आप बेदारी चली भी जाती है उनसे, लेकिन जिनके लिए है वो चाहे भी नहीं, वो बेदारी में गिर पड़ते हैं।
हाँ जी, आमीन, आमीन, आमीन।
Like it happened with some young people here.
जैसे कुछ जवान भाइयों के साथ यहां पर हुआ,
Like it happened with some sisters here.
जैसे कुछ बहनों के साथ यहां पर हुआ, क्या बात सही नहीं है?
Didn't it, brother? I'll say, brother, you are one in a million
मैं कहूंगा भाई आप दस लाख में एक हैं
on whose home that revival came.
जिसके घर में ये बेदारी आई,
That light talked to you.
वो रोशनी ने आपसे बातचीत की,
It was talking to you.
वो आपसे बोल रही थी।
When I was in Ajnala, brother, and here's my phone, automatically the rapture message started.
और मैं अजनाला में था मेरे भाई, और यहां पर मेरा फोन है, अपने आप से रैप्चर का संदेश चालू हो गया।
What's he talking about?
वो क्या बोल रहे हैं?
Scoffers.
ठट्ठा करने वाले।
And those who are with me in Ajnala meeting, where did the message begin?
और जो मेरे साथ है अजनाला की मीटिंग में, संदेश कहां चालू हुआ?
Scoffers.
ठट्ठा करने वालों से।
In the last days, the same sign.
अंतिम दिनों में वही चैन।
Morning five o'clock with Balaji Benjamin, I got the train.
और जब मैं पांच बजे भाई ब्रैनम के भाई अजय बेंजामिन के साथ मैं ट्रेन में घुसा,
I was so damn asleep because I was so tired.
मैं इतना ज्यादा नींद में था, इतना थका हुआ था, बहुत पसीना निकला था, लेकिन उस चीज ने मुझे छोड़ा नहीं।
I perspired so much. But that thing didn't leave me, brother. What happened at Alfuque?
अल्फूके में क्या हुआ?
You see, these are things I cannot forget.
आप देखिए, ये वो चीजें हैं जो मैं नहीं भूल सकता।
You are my choice.
तुम मेरे चुनाव हो, मैंने तुम्हें चुना है।
I have chosen you. And experiencing those droplets.
और महसूस करते हुए उन बूंदों को,
When, there were, when, when the whole thing was covered by tent,
जबकि वो पूरी जगह एक तंबू से घिरी हुई थी।
twice I looked back.
दो बार मैंने पीछे मुड़ के देखा, ये बारिश कहां से आ रही है, और कोई बारिश नहीं थी।
Where's this rain coming from? And there was no rain. And I literally felt that rain dropping.
और मैंने हकीकत तौर पे मैंने उन बूंदों को अपने ऊपर गिरते हुए देखा।
How can I forget that?
मैं इसको कैसे भूल सकता हूं?
Oh, it was a very different night for me.
ओ मेरे लिए फर्क रात थी ये।
And you have your experiences too.
और आपके भी अपने अनुभव हैं।
Every Jacob has their own experience.
हर एक याकूब का अपना निजी अनुभव है,
Every Jacob has a message.
हर एक याकूब के पास संदेश है।
But you know what?
लेकिन आप जानते हैं क्या?
This is what the Pentecostals done.
ये वो चीज़ है जो पेंटिकॉस्टल्स ने किया।
This is a spirit from the days of Brother Branham.
ये भाई ब्रैनम के दिनों से ही आत्मा है, जो कि वरदान को ग्रहण नहीं कर रही,
Not accepting the gift, but competing with the gift.
लेकिन उस वरदान के साथ प्रतिस्पर्धा में है।
I'm talking about the spirit, brother.
मैं आत्मा के बारे में बात कर रहा हूँ।
Beware of the spirit.
उस आत्मा से सतर्क हो जाए।
Spirits can catch anybody,
आत्माएँ किसी को भी पकड़ सकती हैं, मुझे भी लेकर के।
including me. But thank God,
लेकिन खुदा का धन्यवाद हो।
God gave that immunity in the COVID season.
खुदा ने वो प्रति सुरक्षा दी उस कोविड मौसम में।
Praise God.
खुदा का धन्यवाद हो।
Certain, certain things happen. Joshua knows.
कुछ खास चीज़ें हुई जो भाई जोशुआ जानते हैं।
And I was keeping quiet.
और मैं चुपचाप था, मैंने कुछ नहीं कहा।
I didn't say anything. But when he phoned and he said, By what is this?
और जब उन्होंने फ़ोन किया, उन्होंने कहा, भाई ये क्या है?
I could see some things happening.
मैं कुछ चीज़ों को होते देख पा रहा था।
That's why I'm saying these things, brother.
इसलिए मैं इन बातों को कह रहा हूँ मेरे भाई,
Your safety is with these tapes.
आपकी सुरक्षा इन टेप्स के साथ है।
And let me say this
और मैं इस बात को कहना चाहता हूँ,
we are not fighting for anything.
हम किसी के लिए लड़ नहीं रहे।
If God gives you, nobody can take it.
अगर खुदावंद आपको कुछ देते हैं, कोई आपसे ले नहीं सकता, कोई नहीं ले सकता।
Nobody. It's just for you.
ये केवल मात्र आपके लिए है।
And I can only say this
और मैं केवल मात्र ये कह सकता हूँ,
there is a Jacob in the last days
एक याकूब है अंतिम दिनों में,
who is busy with that birthright.
जो कि व्यस्त है उस फिलौटे के हक के साथ।
And once he gets that,
एक बार उसको ये मिल जाए,
Esau's separate.
ऐसा अलहदा हो जाते हैं।
We are seeing some things in last many years.
हम कुछ चीज़ों को देख रहे हैं पिछले कई सालों से।
अब तो कई साल हो गए हैं हम भी कुछ देख रहे हैं Some people sidelining, going back and doing things.
Yes yes कुछ लोग पीछे हट रहे हैं।
We are seeing these things.
हम इन बातों को देख रहे हैं।
We used to read it for the prophet,
हम इन बातों को नबी के लिए पढ़ते थे, लेकिन हम इनको देख पा रहे हैं।
but we are seeing it. No problems.
कोई बात नहीं।
Do we renounce these things?
क्या हम इन चीज़ों को नकारते हैं?
No, brother.
नहीं मेरे भाई,
We know what is the truth.
हम जानते हैं सत्य क्या है।
But let me say this
लेकिन मैं इस बात को कहना चाहता हूँ,
there is a Jacob in the last days
एक याकूब है अंतिम दिनों में जिसने गर्जनों को सुना,
who heard the thunders, who met that Melchizedek.
जिसकी मुलाकात उस मलकीसिदक से हुई।
I should not be commenting on lives,
मुझे जीवनों को लेकर मुझे बोलना नहीं चाहिए,
but I also keep on hearing things.
लेकिन मैं भी चीज़ों को सुनता रहता हूँ।
How this one went this way, this one went that way.
कैसे ये जो है वो इस राह पे चला गया, वो उस मार्ग पे चला गया।
I'm no judge of anybody, and I don't want to.
मैं किसी का न्याय नहीं हूँ और मैं करना भी नहीं चाहता, लेकिन मैं मैं एक मात एक काम करना चाहता हूँ
But I do want to do one thing get you and I focused on this word.
कि आपको और अपने आप को इस वचन पे केंद्रित कर दूँ।
That's the hour we are living in.
यह वो घड़ी जिसमें हम रह रहे हैं।
I hope you're understanding it, church.
मैं सोचता हूं कि आप कलीसिया समझ रहे होंगे इसको।
God really bless you.
खुदा ने आपको बहुत आज से बरकत दें।
And think on these things.
और इन बातों के विषय पे सोचिएगा।
The Esau attitude,
एसाव का वाला स्वभाव।
जिसको मैंने हिंदी में काफी देर समझाया,
यस
वो स्वभाव हर जगह होता है brother.
Yes brother
Carnal nature,
शारीरिक स्वभाव
शारीरिक स्वभाव को केवल कपड़े, रोटी, मकान, उपलब्धियां, पैसा, यही दिखता है, उसको और कुछ नहीं दिखाई देता।
बिल्कुल सच है, लेकिन आत्मिक जन
But the spiritual man is in the revelation.
वो मुकाशफे में है।
Are you understanding it?
क्या समझ रहे हैं आप इसको?
God really bless you.
खुदा ने आपको बहुत आयत से बरकत दे।
Let's bow our heads in a word of prayer, man.
आइए अपने सरों को हम प्रार्थना में झुकाएँगे।
Thank you, Jesus.
धन्यवाद यीशु।
प्रभु यीशु मसीह आपका धन्यवाद देते हैं आज शाम के सुंदर अवसर के लिए जो आपने बख्शा कि एक बार फिर हम आपके हुजूर आने पाएं। हमारे तमाम भूल चूक अपराधों को क्षमा करें। हाँ प्रभु, यह सच है, जैसा प्रचारा गया ऐसे स्वभाव जगह जगह दिखाई पड़ते हैं, कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर्स। लेकिन खुदावंद हमारी आज अपने तमाम भाइयों बहनों के लिए आपसे यही दुआ है कि मेरा अगर कोई भाई या बहन ऐसी अवस्था में आज पाया जाता है, जाती है, रहम करें और उन्हें उस अवस्था से निकालें। खुदावंद इस मैसेज को दो टके की चीज कोई ना समझे। ये मन्ना हल्की रोटी नहीं है। खुदावंद तौफीक दें कि इन बातों की महत्ता को समझते हुए आगे बढ़ सकें कि आपके द्वारा खुदावंद यीशु मसीह आगे आप क्या करने जा रहे हैं इसकी चीजें प्राप्त करें, क्योंकि अब वक्त आ गया लॉर्ड कि आप कुछ करने पर हैं और यह दुल्हन तैयार है कि अब यहां से उड़े। रहम करें प्रभु और हमें यहां से लिए चलें। हमारे खानदानों को, परिवारों को अपने लहू के नीचे आप सुरक्षित रखें। हम केवल आपके रहम पे आश्रित हैं, आपके लहू के नीचे आते हैं। जो वचन का बीज बोया गया काम करे और जीवनों में खुदावंद तब्दीली लेके आए। सारा आदर महिमा आपको मिले, प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप, आप जो आसमान में हैं, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाही आए, आपकी मर्जी आसमान में पूरी होती है, ज़मीन पर ही पूरी हो। हमारे रोज़ की रोटी आप हमें बख्शते हैं और जिस तरह अपने कसूरों को माफ़ करते हैं, आप भी हमारे कसूरों को माफ़ फरमाएं। हमें आजमाइश में ना पड़ने दें कि बुराई से बचाएं, कि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा आपका ही है। आमेन एंड आमेन। तो बोलो प्रभु यीशु मसीह की जय। God bless you. Praise the Lord. God bless you. Amen. God.